जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। तो जैसा कि मैंने आप सभी से वादा किया था कि जो साइंस, जनरल साइंस जो कि बिहार एसएससी के द्वारा आपको पता है कि 25 क्वेश्चन जो एटलीस्ट पूछे जाते हैं, तो इसलिए मैं आप सभी को लूसेंट के यानी टोटल 1500 क्वेश्चन जो है मैं लेकर आया हूँ, जिसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी तीनों सेक्शन को मैंने बराबर कवर किया है। और दूसरा चीज़ ये है कि आपको मैंने कल वीडियो अपलोड किया था, ठीक है, कि बिहार एसएससी का एक्चुअली पैटर्न क्या रहा है, किस पैटर्न को फॉलो करता है, और वो जो क्वेश्चंस पूछ रहा है ना बिहार एसएससी के द्वारा जो भी एग्जाम्स लिए गए इंटर लेवल और सचिवालय की मैं बात कर रहा हूँ, उनमें जो भी क्वेश्चन पूछे गए उनके सोर्स जो है एक्चुअली है कहाँ, क्वेश्चन जो है कहाँ से पूछे जा रहे हैं। और आपको मैंने उस वीडियो में एक्चुअली पूरे प्रूफ के साथ दिखाया था, आप जाके देख सकते हो, मेरा वीडियो वही पड़ा हुआ है, उसमें मैंने आपको एक एक क्वेश्चन प्रूफ के साथ दिखाया था कि सारे क्वेश्चन जो है, ठीक है, साइंस हो या आपको जीके का हो, वो क्वेश्चन जो है सिर्फ एक बुक से पूछा जा रहा था, वो था लूसेंट। यानी ये लूसेंट का अगर आप बुक फॉलो करते हो तो ये मोर देन इनफ होगा इस एग्जाम को कवर करने के लिए, राइट। तो इसीलिए मैं आप सभी कैंडिडेट्स के लिए जो है लूसेंट्स का सबसे पहले लेके आया हूँ 1500 क्वेश्चन। आप आराम से इस वीडियो को लगाओ, और मैं आपको बोल रहा हूँ ना कि आपको और कुछ जो है ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं है, आपको एक काम करना है, पढ़ाई और रिवीजन, पढ़ाई और रिवीजन, ठीक है। पढ़ाई में आपको क्या होना चाहिए कि मॉक टेस्ट अच्छे से करना, ठीक है, ताकि आपके जो डाउट्स हैं जो भी हैं लास्ट में वो क्लियर हो जाए। इसके बाद आप आराम से इस एग्ज़ाम को निकाल सकते हो। अपॉर्चुनिटी बहुत अच्छी है भाई, 11,000 अगर आप वैकेंसीज है, अगर इसमें भी अगर आप क्लियर नहीं कर पाते हो तो आप समझ सकते हो कि आपकी पढ़ाई में कुछ ना कुछ जो है कमी है और आपको इम्प्रूवमेंट करने की ज़रूरत है। आपको बस एक गाइडेंस की ज़रूरत है, राइट। अभी फ़िलहाल मैं बता रहा हूँ जो भी कैंडिडेट्स हैं जिन्हें गाइडेंस की ज़रूरत है, मैं उन सभी कैंडिडेट्स को बता दूँ। देखिए ये है हमारा फ्री कोर्स कोर्स है, ठीक है, ये फ्री बैच है। आप जो पेड कोर्सेज में आप जहाँ पैसे दे रहे हो कोचिंग इंस्टीट्यूट्स के लिए, पेड कोर्स के लिए, भाई यहाँ पे आपको सारी चीज़ फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कराया जाएगा। गाइडेंस, ठीक है, एक अच्छे मेंटर्स के साथ जो है आपको गाइडेंस दिया जा रहा है। दूसरा आपको बताएं कि जो आपको जो भी आ, मतलब पेड कोर्सेज में अवेलेबल कराया जा रहा है, क्या चीज़ वो है आपका कि mock test plus topic wise आपको practice set Monday to Friday, subject wise अगर बात करें practice set Monday to Friday है। आ, उसके बाद आपको क्या है कि संडे को फुल लेंथ टेस्ट कराया जाएगा, इवनिंग में आपको जो रिजल्ट दिया जाएगा वो भी रैंक वाइज। और आपके जैसे ही कंपटीटर्स जो हैं, आपके जैसे ही जो कैंडिडेट्स हैं हमारे ग्रुप में जुड़े हुए हैं इस टेलीग्राम ग्रुप में, आपको बस यहाँ पे ज्वाइन कर लेना है, जिससे आपको एक आइडिया हो जाएगा कि भाई कंपटीशन है कितना मार्केट में, राइट। आप पेड कोर्स में ज्वाइन कर लो, कोई आपको आइडिया नहीं है कि आपका कंपटीशन कितना है और भाई आपका सिर्फ पैसा वेस्ट होगा, ठीक है। तो अगर आपको लगता है कि आपको पैसे जो है वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है, अच्छा अगर कंटेंट चाहिए आप मेरा जाके देख सकते हो। देखो पटना हाई कोर्ट असिस्टेंट का, ठीक है, आप देख लोगे वहाँ पे जो भी कैंडिडेट्स मैंने जो भी मैंने कंटेंट दिया था फ्री ऑफ कॉस्ट, उस टाइम भाई कोई कोचिंग इंस्टीट्यूट ने नहीं दिया ऐसा कंटेंट, राइट। उन्होंने सिर्फ एक ही आप कोचिंग इंस्टीट्यूट उस टाइम प्रोवाइड कराया था, उन्होंने चैट जीपीटी का कॉपी पेस्ट करके दिया था। आप कोई भी कैंडिडेट से पूछ सकते हो जो Patna high court high court mains इन्होंने दिया है।
तो ऐसे से रिलेटेड मैंने सारे चीज़ उनको काफ़ी अच्छा जो है हाई क्वालिटी कंटेंट जो है प्रोवाइड करा है, ठीक है, जो कि मेरे बार मेरे टाइम में भी एग्जाम्स में पूछा गया था, ठीक है। तो जो भी मेरे पास एक्सपीरियंस थे मैंने उस अपने एक्सपीरियंस का यूज़ किया और सेम चीज़ मैं यहाँ भी अपने एक्सपीरियंस का यूज़ कर रहा हूँ आप सभी तक रेलेवेंट कंटेंट प्रोवाइड कराने का, राइट। अगर आप चाहते हो कि अगर आप इस एग्जाम को क्लियर कर लो ईजिली तो आप आराम से जोड़ सकते हो, कोई फोर्स नहीं है भाई। अगर आप इंटरेस्टेड हो, टेलीग्राम जो ग्रुप है हमारा आपका उसका लिंक जो है दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप उसके थ्रू जाओ, ज्वाइन कर लो वहाँ पे सारा चीज़। बाकी जो है आप मेरे पे छोड़ दो, मैं आपको प्रोवाइड करूँगा। आपका काम सिर्फ एक ही चीज़ है भाई, फुल फोकस कंसंट्रेशन के साथ पढ़ाई करना, राइट। आइए स्टार्ट करते हैं। जनरल साइंस की अगर बात करें, देखिए आपने फुल वीडियो आपको देखना है, अगर पसंद आए तो भाई आप चैनल को सब्सक्राइब कर लो, ठीक है। मैं आपको कभी बोलता नहीं चैनल सब, सब सब्सक्राइब करने के लिए, पहली बार आपको इसमें बोल रहा हूँ, आप चैनल को सब्सक्राइब कर लो, ठीक है। और हो सके, ठीक है, अगर आपको शेयर करना हो तो कर सकते हो, नहीं करना है तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, ताकि आपको फर्दर नोटिफिकेशन मिलते रहे। आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो क्वेश्चन देखते हैं, सबसे फर्स्ट क्वेश्चन है आपको कार्बन डेटिंग से पूछा गया, ठीक है। थोड़ा एक मिनट जूम कर देता हूँ, है ना। तो कार्बन डेटिंग एक्चुअली क्वेश्चन है क्या कि कार्बन डेटिंग विधि किसकी आयु निर्धारित करने के लिए अपनाई जाती है, राइट। यानी carbon dating is use to determine the age of what, right. यानी आपको इसका आंसर है जीवाश्म यानी फॉसिल्स का। यानी पता है कि जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स है, जो प्लांट्स एनिमल्स है, उनके मर जाने पे उनके एज को अगर निर्धारित करना है तो हम कार्बन डेटिंग का यूज़ करते हैं, राइट। यानी सी ट्वेल्व सी फोर्टीन तक पता है आपको रेशियो, तो इनका यूज़ करते हैं आपको किसमें, कार्बन डेटिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको नेक्स्ट क्वेश्चन आपको कि अत्यधिक शराब का सेवन करने से शरीर का कौन सा अंग रूप से प्रभावित होता है, ठीक है। यानी अगर आप शराब ज़्यादा पीते हो तो इससे आपके जो शरीर का बॉडी पार्ट का कौन सा जो ऐसा हिस्सा है वो जो कि उससे अफेक्ट ज़्यादा होता है, प्रभावित होता है। तो ऑफकोर्स जो पता है कि यकृत होता है, क्या, लीवर। इसका थर्ड क्वेश्चन होगा आपका, शरीर में रक्त बैंक का काम कौन सा अंग करता है, इसका आंसर होगा तिली यानी स्प्लीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, हरे पौधों में प्रकाश संश्लेषण की इकाई क्या कहलाती है, यानी फोटोसिंथेसिस, राइट। तो उसका आंसर है क्वांटोसोम। क्या है, क्वांटासोम। एक्चुअली क्वांटासोम एक्चुअली होता है क्या, क्लोरोप्लास्ट का जो मेम्ब्रेन होता है उसमें पाए जाना पार्टिकल, पाए जाने वाला पार्टिकल्स है, उसको क्वांटासोम कहते हैं, राइट। अगर इन सिंपल वर्ड बोलो तो ये यूनिट है किसका, फोटोसिंथेसिस का। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, शरीर में जो रक्त की सफ़ेद कोशिकाओं का मुख्य कार्य क्या होता है, what is the function of white blood cells, यानी मेन प्राइमरी अगर फंक्शन की बात कर रहा है तो आपका आंसर होगा शरीर को बीमारियों से बचाना। क्या, शरीर को बीमारियों से बचाना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मछली मछली के हृदय में कितने प्रकोष्ठ होते हैं, तो इसका आंसर होगा टू, टू चैम्बर्ड, राइट। और मैमल्स का कितने होते हैं, फोर चैम्बर्ड, इसका आंसर होगा।
नेक्स्ट वन इज मानव शरीर में रक्त से अवांछनीय पदार्थों को पृथक करने का कार्य कौन सा अंग करता है? तो आपका आंसर होगा वृक्क यानी किडनी। ठीक है, तो थोड़ा मेरा हिंदी थोड़ा कमज़ोर है, आप समझ सकते हो। ठीक है, तो अगर कहीं मेरा अगर प्रोनाउंसिएशन अगर बात करें, अगर कहीं गलत होता है या ऊपर नीचे हो जाए तो थोड़ा आप उसको मैनेज कर लीजिएगा, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको कि 40 वर्ष पूरे हो जाने पर चर्चित जो अप्सरा एक्चुअली क्या है, अप्सरा की बात कर रहा है तो आपको पता है कि अप्सरा एक्चुअली क्या है, इंडियाज या as well as Asia's first nuclear reactor है। भारत एशिया का सबसे पहला जो न्यूक्लियर रिएक्टर है वो है अप्सरा, और इसको कमीशन किया गया था बार्क के द्वारा। कौन से ईयर में आपको याद है? इसको कमीशन किया था 1956, याद रखिए ईयर भी पूछ सकता है। तो 1956 में किया था बार्क के द्वारा, बार्क मतलब Bhabha atomic research centre, right. तो इसका आंसर हो गया nuclear nuclear reactor. Next question है डायनामो। डायनामो का क्या कार्य है? तो डायनामो को पता है कि mechanical energy to electrical energy में कन्वर्ट करता है, यानी यांत्रिक ऊर्जा से विद्युत ऊर्जा में उत्पादन। नेक्स्ट क्वेश्चन है पिच ब्लेडी से कौन सा रेडियो एक्टिव जो है तत्व प्राप्त किया गया था? ठीक है, कौन सा रेडियो एक्टिव जो तत्व प्राप्त किया गया था? तो आपको पता है कि जो पिच ब्लेडी है एक्चुअली क्या है, ये और है किसका, यूरेनियम का। और जो अगर इसे जो तत्व जो प्राप्त किया गया था उसका आंसर क्या होगा आपका, रेडियम। नेक्स्ट क्वेश्चन है गिरगिट की त्वचा में रंग बदलने का कारण क्या है? यानी जो गिरगिट पता है उसको इंग्लिश में बोलते हैं कैमेलियंस। ठीक है, तो chameleons have ability to change their skins colour due to the presence of melanophore cells. ठीक है, क्या नाम है इसका, मेलानोफोर सेल्स। कैमेलियंस जो होता है आपने गिरगिट देखा होगा, वो अपने स्किन का जो है क्या कलर चेंज कर लेता है, जैसा कि इन्वायरमेंट हो या जैसा कि वहाँ का भी सिचुएशन हो, राइट। तो ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, आपको नोट डाउन कर लीजिएगा, जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ रहा है आप उसको नोट डाउन कर लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रकृति में सबसे अधिक मात्रा में पाए जाने वाला कार्बनिक यौगिक कौन सा है? ठीक है, तो ये है वह सेल्यूलोज। ये काफ़ी बार क्वेश्चन आपको देखने को मिला होगा बिहार एसएससी में, सॉरी बिहार एसएससी बोल रहा हूँ, बिहार एसआई में। ये बिहार एसआई में क्वेश्चन पूछा जा चुका है, दो बार क्वेश्चन मेरे को लग रहा है ऐसा क्वेश्चन पूछा जा चुका है ये कि सेल्यूलोज जो है वो आपको सबसे ज़्यादा अधिक मात्रा में पाया जाने वाला कार्बनिक यौगिक है। और सेल्यूलोज के बारे में अगर आप जानते हो तो एक्चुअली क्या है ये, ये आपको जो प्लांट का जो सेल वॉल होता है उसमें एग्जिस्ट करता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, सेल्यूलोज। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि समुद्र के किनारे उगने वाले वृक्षों में जो वार्षिक वल है यानी जो एनुअल रिंग्स है क्यों नहीं होते हैं? तो जो आपको पता है कि जो समुद्र के किनारे जो पेड़ उगते हैं ना उनमें एनुअल रिंग्स नहीं पाए जाते हैं। ठीक है, एनुअल रिंग्स एक्चुअली क्यों नहीं पाए जाते हैं कि वहाँ के जो क्लाइमेट होता है ना वो क्या होता है, उनमें ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, उनमें ज़्यादा वेरिएशन नहीं होता, वो एक ही टाइप के क्लाइमेट वहाँ पे होते हैं। यही आप टेम्परेट में चल जाओ तो वहाँ पे वहाँ पे जो काफ़ी सीजनल वेरिएशन मिलते हैं आपको, समर होगा, विंटर होगा, स्प्रिंग होगा, है ना। तो इसी कारण वहाँ पे एनुअल रिंग्स होता है और जो समुद्र किनारे वहाँ पे ज़्यादा क्लाइमेटिक वेरिएशन नहीं होने के कारण वहाँ पे एनुअल रिंग्स उनमें नहीं पाए जाते हैं, राइट। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, इसको भी आप नोट डाउन कर लेना, स्टार मार्क कर लेना, ठीक है, क्योंकि वहाँ की जलवायु में स्पष्ट भिन्नता नहीं होती है। ठीक है, तो ये काफ़ी अच्छे क्वेश्चन है, किसी न किसी एग्जाम में पूछे जाने की पॉसिबिलिटी है, आप इसको नोट डाउन कर लेना कॉपी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वृद्धावस्था का अध्ययन विज्ञान की किस शाखा के अंतर्गत किया जाता है, राइट। तो आपको स्टडी ऑफ किसको पूछ रहा है, ये आपको वृद्धावस्था है ना, यानी जेरेंटोलॉजी, क्या होगा इसका, जेरेंटोलॉजी। नेक्स्ट है डोलोमाइट, यानी ये किसका अयस्क है, तो कैल्शियम कार्बोनेट की पूछ रहा है, तो भाई इसमें ऑलरेडी कैल्शियम लिखा हो तो ये किसका होगा, कैल्शियम का। नेक्स्ट है खट्टे फलों में कौन सा विटामिन पाया जाता है, खट्टे फलों में कौन सा विटामिन पाया जाता है, तो विटामिन सी होगा आंसर। ध्वनि की तीव्रता मापने वाला यंत्र क्या कहलाता है, तो ऑडियोमीटर, ऑडियो नाम से ही आप समझ गए होगा कि ये किससे है, ये ध्वनि से है, रिलेटेड है। दूध का खट्टा होना किसके द्वारा होता है, ये है जीवाणु के द्वारा, और जो उस जीवाणु यानी उस बैक्टीरिया का नाम का क्या है, तो लैक्टोबैसिलस, राइट। तो ये बैक्टीरिया क्या करता है, जो दूध में पाया जाना जो लैक्टोज शुगर है उसको कन्वर्ट कर देता है किसमें, लैक्टिक एसिड में, राइट। तो इसका आंसर आप समझ गए होगे, जीवाणु यानी बैक्टीरिया होगा इसका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका श्वेत प्रकाश के वर्णक्रम यानी स्पेक्ट्रम में प्रिज्म द्वारा सर्वाधिक विचलित यानी डेविएशन जो है होने होने वाला कौन सा रंग है। तो आपको पता है कि जो विबग्योर होता है, राइट, विबग्योर होता है ना आपका जो कलर होता है, तो वायलेट सबसे ऊपर है, तो ये ज़्यादा क्या होता है, डेविएट होता है जब स्पेक्ट्रम से पास होता है, और रेड जो होता है वो लिस्ट क्या है, डेविएशन करता है। तो इसका आंसर पूछा गया है कि सबसे ज़्यादा कौन सा डेविएट करता है, तो वो हो गया वायलेट यानी बैंगनी रंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है रेफ्रिजरेटर में जो है प्रशीतक यानी रेफ्रिजरेंट एक्चुअली क्या होता है, वो है फ्रीऑन, ठीक है, फ्रीऑन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका दूध से दही बनाने के लिए कौन सा बैक्टीरिया सहायक होता है, जो कि हमने अभी डिस्कस किया, लैक्टोबैसिलस। किस अंग के कार्य न करने पर डायलिसिस किया जाता है, तो आपका आंसर होगा इसका किडनी। नेक्स्ट क्वेश्चन है मनुष्य के मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग क्या होता है, तो सेरेब्रम। राइफल चलाने पर लगने वाला जो झटका किसके संरक्षण का उदाहरण है, तो इसका होगा रेखीय संवेग के संरक्षण यानी कंजर्वेशन ऑफ लीनियर मोमेंटम। इसका और भी एग्जाम्पल आपने देखा होगा, एक तो वो बोट वाला आपने देखा होगा, मोटर बोट जो जब हम क्या करते हैं मोटर बोट यानी पानी को धक्का देते हैं पीछे तो बोट क्या है आगे की ओर जाता है, राइट। तो इसमें भी क्या है जो लीनियर मोमेंटम कंजर्व हो जाता है। दूसरा आपने एक और देखा था वो रॉकेट वाला, ठीक है, आपने अगर पढ़ा होगा एनसीईआरटी और एनसीईआरटी में ये काफ़ी क्वेश्चन जो है डायग्राम के साथ दिया जाता है, तो उसमें आपने देखा होगा जो लॉन्चर जो लॉन्च होता है यानी रॉकेट लॉन्च होता है, तो उसका जो नीचे की ओर जो फ्यूल निकलता है ना, तो जिसे मतलब पुश होने के कारण क्या होता है, रॉकेट आगे की ओर ऊपर की ओर जाता है, ठीक है। तो ये भी एग्जाम्पल है, तो आप अच्छा काफ़ी ये क्वेश्चन अच्छा है और मुझे लगता है ये भी पूछा गया क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रयोगशाला में सर्वप्रथम जीन का संश्लेषण करने वाला वैज्ञानिक कौन है, तो वो है हर हरगोविंद खुराना। ये सारा चीज़ आपको देखिए लूसेंट में आपको मिल जाएगा, ठीक है, सारा चीज़ आपको ये लूसेंट से उठाया हुआ क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हीरे के संबंध में कैरेट क्या होता है, तो ये एक्चुअली क्या है, ये डायमंड का जो वेट होता है उसका यूनिट है, राइट, यानी हीरे के भार का मात्रक होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपको गैल्वेनीकृत गैल्वेनीकृत लोहे पर किसका लेप करा होता है, ठीक है, यानी गैल्वनाइजेशन की बात कर रहा है। अगर आयरन पे गैल्वनाइजेशन किसका होता है तो वो होता है जिंक का, ठीक है, ताकि कोरोजन ना हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में 28 फरवरी को विज्ञान दिवस किस उपलक्ष्य में मनाया जाता है? क्योंकि सीवी रमन द्वारा जो है रमन इफेक्ट यानी जिसे रमन प्रभाव बोलते हैं उसकी खोज करने का दिन के उपलक्ष्य में। 7 नवंबर 1888 भारत के किस महान वैज्ञानिक का जन्मदिन है? तो सेम चीज है सीवी रमन का। आयोडीन युक्त नमक का प्रयोग किस बीमारी की रोकथाम के लिए किया जाता है? तो वो होगा गेटर यानी गल गंड के कारण ए, के बीमारी के रोकथाम के लिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्युत मोटर का एक्चुअली कार्य क्या है? तो विद्युत ऊर्जा ऊर्जा का जो है क्या वो यांत्रिक ऊर्जा में रूपांतरण यानी ट्रांसफर करता है। हरे पौधों में जो है प्रकाश संश्लेषण एंड फोटोसिंथेसिस इकाई क्या कहलाती है? यही हमने पढ़ा था कि यूनिट ऑफ जो है कि इसका फोटोसिंथेसिस कौन है? क्वांटासोम। पृथ्वी का औसत घनत्व यानी डेंसिटी जो है पूछ रहा है, एवरेज डेंसिटी ऑफ अर्थ पूछा जा रहा है, तो आपको पता है 5.5 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब होगा इसका आंसर, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्य सदैव पूर्व में निकलता है क्योंकि पृथ्वी जो है पश्चिम से पूर्व की ओर घूमती है। I hope कि ये क्वेश्चन आप सभी को पता होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पौधों में वाष्पो वाष्पोत उत्सर्जन दर का निर्धारण के लिए किस यंत्र का उपयोग किया जाता है? तो पोटोमीटर, ये भी अच्छा, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, नोट डाउन कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेड लेड का रासायनिक सूत्र क्या नाम है, ठीक है, तो इसको बोलते हैं P B three O four, right, तो इसको मतलब हो गया लीड टेट्राऑक्साइड। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपको, मानव शरीर में विटामिन के का निर्माण किस अंग में होता है? तो आंसर होगा आपका कोलन में बैक्टीरिया द्वारा। उसके बाद डार्क एवेंजर क्या है? तो एक प्रकार का प्रमुख जो है कंप्यूटर वायरस है। चंद्रमा पर वायुमंडल न होने का कारण क्या है? कि वहाँ सभी गैसों का जो वर्ग माध्य मूल वेग उनके पलायन वेग से अधिक है, यानी कि जो स्केप वेलोसिटी है ना उससे आपको ज़्यादा उनका क्या है रूट मीन स्क्वायर वेलोसिटी है। देखिए स्केप वेलोसिटी एक्चुअली अगर मान लीजिए आपका स्केप वेलोसिटी अगर कम है तो इससे क्या होगा कि वहाँ के जो भी जो भी वातावरण बोल सकते हैं, वायुमंडल बोल सकते हैं, वहाँ में जो भी अवेलेबल गैस है जो कि अभी आप अर्थ पे देखोगे वो सारे क्या हो जाएंगे, स्केप हो जाएंगे, यानी वो बाहर निकल जाएंगे, तो सारे ऊपर चले जाएंगे, मतलब वो बाहर निकल जाएंगे आपके जोन से, तो फिर क्या मतलब वहाँ का वायुमंडल रहेगा ही क्या। सेम चीज़ है, वहाँ स्केप वेलोसिटी काफ़ी कम है, ये अर्थ पे आपको वेलोसिटी इनसे ज़्यादा है, इसीलिए जो है वो स्केप नहीं कर पाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपको, किस एक कोशिकीय शैवाल यानी यूनिसेलुलर एल्गे का उपयोग जो है अंतरिक्ष में खाद की समुचित पूर्ति, समुचित पूर्ति के लिए किया जाता है? ये भी अच्छा क्वेश्चन है, क्लोरेला, ठीक है, ये भी एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपको, प्राकृतिक रबर किसका बहुलक है यानी पॉलीमर है? तो आइसोप्रीन का।
द्रव्य की चौथी अवस्था क्या कहलाती है? तो प्लाज्मा, बाकी तीन जो है सॉलिड, लिक्विड, गैस। उसके बाद है प्रत्यावर्ती धारा की माप किस यंत्र से की जाती है? तो ये पता है तप्त तार एमीटर के द्वारा, हॉट वायर एमीटर से। प्रकाश तरंगों की किस गुण से उनके अनुप्रस्थ होने का जो प्रमाण मिलता है? तो वो है ध्रुवण यानी पोलराइजेशन। एक वृत्ताकार वलय यानी एक सर्कुलर रिंग है मान लीजिए, उसका गुरुत्व केंद्र कहाँ रहता है, ठीक है, यानी सेंट्रल फोर्स या सेंट्रीपिटल फोर्स की बात कर रहा है। तो आपको पता है कि सेंट्रीपिटल फोर्स हमेशा सेंटर की ओर होता है और सेंट्रीफ्यूगल बाहर की होता है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? वलय वृत्त के केंद्र पर यानी सेंटर पे होगा, ठीक है। मानव रक्त का पीएच वैल्यू कितना है? 7.4। खनिज संरचना की दृष्टि से हीरा क्या होता है? तो कार्बन। उसके बाद ग्रह गति यानी प्लेनेटरी मोशन का सिद्धांत किसने जो है आपको दिया था? तो कोपलर ने। उसके बाद है हाइड्रोजन बम किस सिद्धांत पर आधारित है? तो वो है आपको नाभिकीय संलयन यानी न्यूक्लियर फ्यूजन पर। प्रोटॉन की खोज किसने की थी? रदरफोर्ड ने। कौन सा पदार्थ पृथ्वी पर तीनों अवस्थाओं में पाया जाता है? पानी सॉलिड में आपको पता है कि जो आइस के फॉर्म में होता है, लिक्विड ऑफकोर्स पानी और गैस तो वेपर के फॉर्म में, तो पानी जो तीनों फॉर्म में आपको आप यहाँ पे मिलेगा। इसका आंसर, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है फाइल फाइकोलॉजी, ठीक है, के तहत विज्ञान की किस शाखा के अध्ययन किया जाता है? फाइकोलॉजी के अंदर जो है शैवाल यानी एल्गे का जो अध्ययन किया जाता है। किस विटामिन में कोबाल्ट पाया जाता है? तो वो है विटामिन बी ट्वेल्व। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है आपको मेनिनोजाइटिस जो कि तानिका शोध नामक रोग में शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो भाई मस्तिष्क यानी ब्रेन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपको मानव शरीर में रक्त का थक्का नहीं बनने का प्रमुख कारण क्या है? उसमें हिपेरिन नहीं होता, एब्सेंट होता है। नेक्स्ट है चाय बनाने के लिए जो विद्युत द्वारा केतली में पानी किस विधि द्वारा गर्म होता है? तो वह है कन्वेक्शन के द्वारा। सेम वापस आ गया वही वृद्धों की जो है चिकित्सा शास्त्रीय अध्ययन यानी मेडिकल स्टडी को क्या कहते हैं? तो गेरियाट्रिक्स। उसके बाद है हाइपोग्लाइसीमिया नामक रोग जो है रक्त में किसकी कमी होता है? तो वह है ग्लूकोज। उसके बाद है एच टी एल वी नामक वायरस से कौन सी कौन सा रोग फैलता है? तो वो हो गया एड्स। मानव शरीर में सबसे छोटी ग्रंथि है आपको पिट्यूटरी ग्लैंड। एंजाइम मूलतः एक्चुअली क्या है? प्रोटीन है। पित्त का निर्माण शरीर के किस भाग में होता है? तो लीवर यानी यकृत में होता है। उसके बाद है ब्लैक लो ब्लैक होल यानी कृष्ण छिद्र जो है सिद्धांत को प्रतिपादित किया था, यानी किसने दिया था? तो वह चंद्रशेखर ने, एस चंद्रशेखर ने, ठीक है। उसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन है साइनोकोबालामिन एक्चुअली है क्या? तो ये विटामिन बी ट्वेल्व को ही कहते हैं। उसके बाद होता है कि टेट्राइथाइल लेड, ठीक है, पेट्रोल में क्यों मिलाया जाता है? ताकि जो एंटी नॉकिंग का जो रेटिंग है उसको अगर आपको बढ़ाना हो तो इसको हम यूज़ करते हैं कि इसको टेट्राइथाइल लेड को। नेक्स्ट क्वेश्चन है हीरे का चमक होता है क्योंकि भाई इसमें टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन होता है यानी पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण।
आपेक्षिक आर्द्रता यानी रिलेटिव ह्यूमिडिटी नापी जाती है किससे? हाइग्रोमीटर से। रेटिना पर बनने वाला जो प्रतिबिंब होता है वो होता है वास्तविक, उल्टा और वस्तु से छोटा। पोलियो का टीका सर्वप्रथम किसने तैयार किया था? तो जॉन सॉल्क ने दिया था। और उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोबर गैस का मुख्य संगठन है मीथेन। हरे पौधों में प्रकाश संश्लेषण की इकाई क्या कहलाती है? वो आपको हमने पढ़ लिया था, क्या है? क्वांटाजोम। न्यूटन पर किलोग्राम, ठीक है, अच्छा न्यूटन पर केजी जो है किस भौतिक राशि का मात्रक है? तो भाई एक्सेलरेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गाइटर नाम का जो रोग शरीर में किसी कमी के, किसकी कमी के कारण होता है? तो अभी हमने पढ़ा आयोडीन की कमी के कारण जो है गाइटर होता है। उसके बाद है वायरोलॉजी, नाम से आप समझ गए होंगे वायरोलॉजी किसका अध्ययन है, वायरस का है। विटामिन सी का जो रासायनिक नाम क्या है? Ascorbic acid. Next question है, सामान्य व्यक्ति का जो अनुशीलक यानी डायस्टोलिक रक्त अगर दाब कितना होता है? तो एक सौ, सॉरी, अस्सी मिलीमीटर जो मरकरी यानी एच जी के। श्वेत प्रकाश के प्रिज्म द्वारा बने वर्णक्रम में किस रंग का विचलन सबसे अधिक होता है? तो अभी हमने पढ़ा था सबसे ज़्यादा डेविएशन होता है वायलेट रंग यानी बैंगनी रंग का। कैलोमल का क्या होता है एक्चुअली? अच्छा तो ये होता है आपको मर्क्यूरस क्लोराइड को बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन भी काफ़ी अच्छा है, सिंदूर का रासायनिक नाम क्या है? तो यह मर्क्यूरिक सल्फाइड। झूठा सोना यानी फुल्स गोल्ड किसे कहते हैं? तो प्रकृति में यानी जो नेचर में पाए जाने वाला क्या आयरन सल्फाइड और आयरन पायराइट्स, ठीक है, इन्हें क्या बोलते हैं? झूठा सोना। पायरेट्स का मतलब ही समझ सकते हो, डाकू चोर होता है या झूठा मतलब, तो आयरन पायराइट्स। उसके बाद होता है पेनक्रियाटिक जूस जो है में पाए जाने वाला एंजाइम कौन सा है? तो वो है ट्रिप्सिन एंजाइम। आंतों यानी इंटेस्टाइन में प्रोटीनों की को जो है अमीनो अम्ल में अपघटित करने में जो उत्प्रेरक होता है वो है होता है पेप्सिन एंजाइम। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, एस्ट्रोडी क्या है? तो यह ब्रह्मांड के विकास का अध्ययन करने वाला जापानी एक्सरे उपग्रह है। नेक्स्ट क्वेश्चन is, ध्रुव तारा यानी पोल स्टार आकाश में एक ही स्थान पर दिखाई देता है जबकि अन्य तारे अन्य तारे नहीं, इसके कारण है। अच्छा, ध्रुव तारा का पृथ्वी, इसका आंसर क्या है? ध्रुव तारा का पृथ्वी के घूर्णन अक्ष की दिशा में स्थित होना, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य हृदय में सामान्यतः प्रति मिनट कितनी बार जो है संपतन संपादन होता है? हार्ट बीट की बात है तो बहत्तर बार होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपको स्फाइग्नोमैनोमीटर नामक यंत्र से क्या नापते हैं? तो ऑफकोर्स ब्लड प्रेशर यानी रक्त दाब को नापते हैं। सन 1902 में कार्ल लैंडस्टीनर ने किसकी खोज की थी? तो भाई ब्लड ग्रुप यानी रक्त समूह की खोज की थी। समुद्र का जल नीला क्यों होता है? क्यों होता है? क्योंकि स्कैटरिंग होता है किसका? ब्लू कलर का, यानी जल के कणों को द्वारा प्रकाश के प्रकिरण के कारण, यानी स्कैटरिंग ज़्यादा होता है आपको किसका, जो पार्टिकल्स अवेलेबल रहते हैं किसके जल में, तो उनका जो है स्कैटरिंग होने के कारण जो है जल जो है नीला दिखता है। प्रोटीन किस गैस का प्रमुख यौगिक है? तो नाइट्रोजन का है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, इथोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? तो भाई जानवरों को व्यवहार का अध्ययन उनके सामान्य वाता, वातावरण से, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपको कि नोबेल पुरस्कार से सम्मानित होने वाले विश्व की प्रथम महिला विज्ञान के क्षेत्र की थी, वो कौन थी? तो मैडम क्यूरी थी। 1930 में इनको भौतिक विज्ञान में के लिए दिया गया था। उसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन, पानी में सुई तो डूब जाती है जबकि भारी भारी समुद्र जहाज जो है तैरते रहते हैं, इसका कारण क्या आता है कि जब जहाज के डूबे हुए भाग से हटाए गए पानी का भार सारे जहाज के बराबर होती है, इसलिए वह क्या है, उसलिए वो पलवन करता है और सुई के द्वारा हटाए गए पानी का भार सुई के भार से कम होता है, जिससे सुई पानी डूब जाता है, ठीक है। तो आप समझ सकते हो कि जो पानी, जो थ्रस्ट वाला आपने पढ़ा होगा कि जो पानी हटाया गया उसका जो क्या वेट ज़्यादा रह रहा है उस ऑब्जेक्ट से, तो आपको क्या हो जाएगा, तो तैरेगा, है ना। और अगर मान लीजिए उस ऑब्जेक्ट से क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा तो डूब जाएगा, यानी ऑब्जेक्ट का ज़्यादा हो गया तो डूब जाएगा, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का स्वदेश जो निर्मित इंडिजीनियसली बिल्ट दूसरी पीढ़ी का पहला उपग्रह कौन सा है? तो वो है इनसेट टू ए। सूर्य का प्रकाश की सहायता में शरीर में किस विटामिन का निर्माण होता है? तो विटामिन डी का। नेक्स्ट है हैली कॉमेट यानी हैली पुछल पुच्छल पुच्छल तारा प्रति कितने वर्ष बाद दिखाई देता है? तो छिहत्तर वर्ष। किन तरंगों की सहायता से चमगादड़ यानी बैट्स रात में जो सुरक्षित उड़ते हैं? तो अल्ट्रासोनिक जो तरंगों के सहायता से। जो एच I we विषाणु से कौन सा रोग होता है? ठीक है, तो एड्स होता है। रक्त का थक्का जमाने में कौन सा विटामिन सहायक होता है? तो विटामिन के। एम्पियर सेकेंड मात्रक है आपको आवेश की मात्रा। लाफिंग गैस किसे कहते हैं? नाइट्रस ऑक्साइड को बोलते हैं, एन टू ओ। उसके बाद ब्राह्म बाह्य चुंबकीय प्रभावों से वैज्ञानिक यंत्रों की रक्षा की जाती है, वह है लौ कवर में रहकर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, परमाणु बिजली घरों में किस प्रकार के न्यूक्लियर अभिक्रिया होती है? तो आपको पता है न्यूक्लियर फ्यूजन का, यानी संलयन। नेक्स्ट है, जी किरणों पर किस प्रकार का आवेश होता है, यानी गामा की बात कर रहा है, किस प्रकार का, किसी प्रकार का नहीं। रेडियो कार्बन तिथि जो निर्धारण विधि का उपयोग होता है, अभी हमने पढ़ा कि आप फॉसिल फ्यूल्स यानी जो भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं उनके आयु को पता लगाने के लिए, जीवाश्मों की आयु को पता लगाने में। शरीर, जो शरीर है, हमारा बॉडी है, उसका सारा रक्त किसके माध्यम से शुद्ध होता है, यानी जो प्यूरिफिकेशन ऑफ ब्लड, ब्लड है वो किस माध्यम से होता है? तो किडनी के माध्यम से होता है। पता है कि जो हमारे ब्लड है उसमें जितने भी वेस्ट प्रोडक्ट्स हैं, जैसे कि यूरिया हो गया है ना, एक्सेस वाटर है, वो सारी चीज़ को निकाल दिया जाता है, ब्लड को प्यूरिफाई किया जाता है, और ये होता है भाई किडनी के द्वारा, राइट। तो purification of blood by kidney.
नेक्स्ट क्वेश्चन है हाइड्रोफाइट किन्हीं किन्हें कहते हैं? तो भाई जलीय पौधों को कहते हैं, नाम से समझ सकते हो हाइड्रो, यहाँ पे ऐड किया गया हाइड्रो। और दो समांतर दर्पणों के बीच रखी वस्तु कितने प्रतिबिंब बनाते हैं, यानी दो अगर पैरेलल अगर आप मिरर रख दोगे ना तो कितने मिरर को फॉर्मेशन होगा, तो इन्फिनाइट इन्फिनाइट इमेजेस जो है यहाँ पे बनेंगी। नेक्स्ट है दो समांतर दर्पणों के बीच रखी वस्तु सबसे अधिक चमकीला प्रतिबिंब कौन सा होता है? तो दूसरा प्रतिबिंब जो है सबसे ज़्यादा चमकता है, ठीक है। तेल का जल के तल पर फैल जाने के कारण क्या है, यानी आप अगर मान लो पानी में अगर तेल डालते हो तो वो क्या है, तेल क्या होता है, तैरने लगता है ना, तो उसका कारण क्या है कि तेल का जो क्या है पृष्ठ तनाव जल की अपेक्षा में क्या होता है, कम होने के कारण, ठीक है। सेम वही जो सिप वाला जो हमने पढ़ा था वैसा ही कुछ है। उसके बाद है पेंसिल का जो लीड होता है जो होता है वो किस चीज़ का बनाता होता है, ग्रेफाइट का होता है। सड़क पर चलने की अपेक्षा बर्फ पर चलना कठिन है, क्योंकि भाई सेम चीज़ जो फ्रिक्शन आपने पढ़ा होगा है ना, बर्फ में क्या होता है सड़क की अपेक्षा घर्षण कम होता है, फ्रिक्शन अगर नहीं होगा तो भाई स्लिप होगा, सिंपल सी बात है, है ना। उसके बाद है लोलक घड़ियों में गर्मियों से सुस्त क्यों हो जाती है? अच्छा सॉरी, ये है लोलक घड़ियाँ गर्मियों में सुस्त क्यों हो जाती है? क्योंकि लोलक की लंबाई बढ़ जाने से उनका जो है आवर्त काल बढ़ जाता है, जिससे घड़ी सुस्त हो जाती है, ठीक है। गर्मियों में क्या होता है, लेंथ बढ़ जाएगा, है ना, और इसीलिए उनका जो मूवमेंट या आप ऑसिलेशन आप बोल दो तो वो क्या हो जाता है, सुस्त हो जाता है, कम हो जाता है। ऊंचे स्थानों पर पानी 100 डिग्री सेल्सियस से कम ताप पर क्यों उबल जाता है? क्योंकि भाई वहाँ वायुमंडलीय यानी एटमॉस्फेरिक प्रेशर, वायुमंडलीय दाब कम होता है, ठीक है ना। I hope कि समझ में आ रहा होगा आप सभी कैंडिडेट्स को, है ना। अगर आपको लग रहा है कि इसमें कोई अगर गलत अगर प्रिंट कर दिया गया हो, गलत टाइप कर दिया हो, तो आप इसका जो करेक्शन आप हमें कमेंट सेक्शन में एक बार कर दीजिएगा, ताकि हम इसको वापस जो है सुधार सकते हैं या बाकी कैंडिडेट्स को भी पता चल जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पित्तल यानी मिश्र धातु है जस्ता और तांबा का। गैसों की दाब ज्ञात करने वाला यंत्र क्या कहते हैं? Manometer. Bhabha atomic research centre यानी ट्रॉम्बे में स्थित पांचवें न्यूक्लियर रिएक्टर का क्या नाम है? तो ध्रुव। उसके बाद है अग्नाशयी रस में पाए जाने वाला एंजाइम यानी ट्रिप्सिन प्रो, प्रोटीन या पेप्टोन को किसमें बदल बदलता है? तो छोटे पेप्टाइड्स में, ठीक है। मनुष्य में दाद यानी जो रिंग वार्म होता है, ये रोग के रोग कारक कवक का नाम क्या है? तो आपको बताना चाहिए माइक्रोस माइक्रोस्पोरम, ठीक है ना। और उसके बाद है स्कर्वी नामक रोग किस विटामिन के अभाव से होता है? तो विटामिन सी। सबसे भारी धातु कौन सा है? तो ओस्मियम है। उसके बाद है विद्युत का सबसे अच्छा चालक कौन सा है? तो चांदी। पोटेशियम का जो अयस्क यानी कार्नेलाइट का सूत्र क्या है? तो उत्तर होगा K C L M G C L two six H two O.
यूरेनियम, यूरेनियम है उसके नाभिकीय विघटन में अंततः क्या प्राप्त होता है? तो सीसा। ध्वनि को मापने की इकाई क्या है? तो डेसिबल। स्टेनलेस स्टील किन धातुओं को मिश्रित करके बनाया जाता है? तो क्रोमियम, लोहा और निकल। क्रोमियम ताकि क्रोमियम का इसलिए यूज करते हैं ताकि चमके, है ना। अगर आपको शाइनिंग लाना हो तो क्रोमियम का यूज़ कर दीजिए, अगर और थोड़ा हार्ड बनाना हो तो आयरन का ऐड कर दीजिए उसमें, राइट। नेक्स्ट है वनस्पति विज्ञान की उस शाखा का क्या नाम है जिसमें शैवाल यानी अलगे का अध्ययन किया जाता है? तो फाइकोलॉजी। दूध से दही बनाने वाले जीवाणु को क्या बोलते हैं? तो वह बैक्टीरियम लैक्टोबैसिलस होना चाहिए यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे थोड़ा इंग्लिश वाला टाइपिंग मिस्टेक है, मिस्टेक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है मधुमेह की, जो मधुमेह का यानी डायबिटीज़ के रोगी के, के पेशाब में किसकी अधिकता हो जाती है? तो वो आपको वही डायबिटीज़ है तो यानी शुगर की जो है उसमें क्वांटिटी ज़्यादा हो जाता है। उसके बाद है हाइड्रोलिक ब्रेक्स यानी स्वचालित ब्रेक किस नियम के आधार पर बने हुए हैं? तो यह पास्कल का नियम होगा इस पर। यहाँ पे थोड़ा हिंदी में देख लीजिए, पास्कल लिख दीजिएगा यहाँ पे। उसके बाद है डीएनए संश्लेषण का प्रतिपादन किसने दिया था? तो हो गया आपको कॉर्नबर्ग ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोटोग्राफी में प्रयुक्त होने वाली हाइपो का रासायनिक नाम क्या है? तो वो होगा सोडियम थाइसल्फेट। भोपाल गैस दुर्घटना, ये आप देख सकते हो, मैंने आपको कल क्वेश्चन कराया था, ठीक है। ये आपको बिहार एसएससी के द्वारा क्वेश्चन पूछा गया था फर्स्ट शिफ्ट में, बिहार BSSC inter level में। तो ये क्वेश्चन पूछा गया था कि जो भोपाल गैस दुर्घटना में जो गैस लीक हुआ था उस गैस का नाम क्या था? तो यही सेम चीज़ एम आई सी यानी मिथाइल आइसोसाइनाइड, राइट। और इसका नाम ये, आप ये भी याद रखिएगा C H three N C O. उसके बाद है गेहूं का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो ट्रिटिकम एस्टिवम और ट्रिटिकम, ट्रिटिकम वेलगेयर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि ऑक्सीनोमीटर से क्या नापा जाता है? तो पौधों की जो रेखीय वृद्धि, वृद्धि दर जो है उसको नापा जाता है, यानी जो प्लांट्स है उसका जो लीनियर ग्रोथ हो रहा है, यानी कितना ग्रोथ हो रहा है उससे उसको अगर मेजर करना है तो आपके, आपको जो है ऑक्सीनोमीटर का यूज़ करना चाहिए। कमरे में रखे जो रेफ्रिजरेटर का दरवाज़ा खोलने से कमरे का जो ताप है यानी टेम्परेचर पर क्या प्रभाव पड़ता है? सिंपल सी बात है भाई, टेम्परेचर बढ़ जाएगा, है ना। क्या बढ़ जाएगा आपका? टेम्परेचर बढ़ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपको कि ताप बढ़ाने पर जो अर्धचालकों यानी सेमीकंडक्टर्स की जो है चालकता क्या होगी, वो बढ़ जाती है। मनुष्य की जो श्रव्यता की सीमा क्या है? ट्वेंटी हर्ट्ज से लेकर ट्वेंटी थाउजेंड हर्ट्ज तक है। उसके बाद है हरा जो कशिश का रासायनिक सूत्र क्या है? Ferrum sulphite H two O. उसके बाद है कैलोमल का रासायनिक नाम क्या है? Mercurous chloride. हीरे की चमक कारण है आपको पता है टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन यानी प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन। विद्युत तीव्रता का मात्रक है न्यूटन पर कूलम। विटामिन ई का जो अगर रासायनिक नाम है वो है टैकोफेरॉन।
नेक्स्ट है भारी जल यानी हैवी वाटर एक्चुअली है क्या, तो आपको पता है डी टू ओ जिसको बोलते हैं ड्यूटेरियम ऑक्साइड। और इसका जो है आप याद है वेट मेरे को बताइएगा, ट्वेंटी होता है टोटल एटॉमिक वेट। उसके बाद है ट्रैकोना रोग जो है किस रंग से संबंधित है, तो ट्रैकोना भाई आंख से रिलेटेड है। हेपेटाइटिस बी वायरस जो है किस प्रमुख रोग के लिए जिम्मेदार है, तो वो है पीलिया के लिए। एपिलेप्सी, अच्छा एपिलेप्सी जो है रोग किस किससे संबंध है, तो वो है आपको नाड़ी संस्थान से। नेक्स्ट क्वेश्चन है एबी रक्त समूह वाला व्यक्ति किस रक्त समूह के व्यक्ति से रक्त ग्रहण कर सकता है, तो तो ए बी वाला जो है किस किस से ले सकता है, यानी किसी व्यक्ति का अगर ब्लड ग्रुप ए है तो किस किस से वो खून ले सकता है। तो भाई देखिए इसमें ए बी है तो पहले तो ए और बी दोनों है यहाँ पे, है ना, एक मिनट, तो यहाँ पे आपको ए भी ले सकता है, बी से भी ले सकता है और ए बी, ये तीनों हो गया। उसके बाद ओ तो पता ही यूनिवर्सल डोनर है, यानी सबको दे सकता है, तो ऑफकोर्स ए ए भी आ जाएगा इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन है चेचक, नेक्स्ट क्वेश्चन है चेचक के टीके की खोज किसने किया था, तो भाई एडवर्ड जेनर ने किया था। दूध एक आदर्श आहार है लेकिन इसमें किन तत्वों की कमी होती है, तो आयरन और कॉपर की। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, आप इसको नोट डाउन कर लीजिएगा। उसके बाद है सेलिंग परसेंटेज, यानी सेलिंग सेलिंग प्रतिशत जो है मूंगफली की गुणवत्ता ज्ञात करने का एक आधार है, यानी पैरामीटर है। और ये जो सेलिंग प्रतिशत से ज्ञात क्या ज्ञात किया जाता है, तो मूंगफली में दाने की प्रतिशत। उसके बाद है विश्व का सबसे पुराना जो खदान कौन सा है, तो हट वल्गेर। नेक्स्ट है किस बकरी को विश्व की दूध की रानी कहा जाता है, यानी milk queen of the world के नाम से जाना जाता है, तो वो है सानेन बकरी को। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन ये भी कि एक दो क्वेश्चन आपको दिख जाएगा, ऐसा क्वेश्चन जो है ब्रीडिंग से क्वेश्चन पूछा जाता है कि कौन सा गाय का ये ब्रीड है, कौन सा भैंस का ब्रीड है, राइट, कौन सा बकरी या सीप का ब्रीड है, ये क्वेश्चन भी आपको देखने को मिलता है। एक क्वेश्चन जो है एटलीस्ट जो है आपको देखने को मिल जाएगा, तो यह काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, नोट डाउन कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हस्त चालित चारा काटने का जो मशीन होता है, चफ कटर जिसको बोलते हैं, में फ्लाई व्हील किस प्रकार के लोहे का बना होता है, तो एक मिनट, ढलवा लोहे का। प्रति 100 ग्राम भैंस की दूध कितनी ऊर्जा प्राप्त होती है, तो लगभग 90 कैलोरी आपको मिल जाएगा। मनुष्य के रक्त में लाल रंग का कारण है हेमोग्लोबिन। मनुष्य में गैस्ट्रिक जूस किस अंग से स्रावित होता है, तो वो होता है आमाशय से। उसके बाद है द ओरिजिन ऑफ स्पाइसेस पुस्तक जो है किसने लिखी है, तो डार्विन ने, सॉरी स्पीसीज किसने लिखी थी, डार्विन ने, चार्ल्स डार्विन ने इन्होंने किताब लिखा है। उसके बाद है प्रोसेसर, यानी प्रोसेसर की गति, आपने अगर आप फ़ोन चलाते हो, एंड्रॉयड चलाते हो तो या लैपटॉप यूज़ किया हो तो आपको पता है कि प्रोसेसर क्या होता है। वो एक्चुअली आपके जो सिस्टम का जो स्पीड होता है उसको कैलकुलेट किया जाता है। इसमें ये चीज़ बोल रहा है कि प्रोसेसर की गति किस मात्रक में मापी जाती है, वो होता है मेगा हर्ट्स में। किसमें, मेगा हर्ट्स या गीगा हर्ट्स में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, डीटीपी का टीका बच्चों को किन रोगों से रक्षा के लिए लगाया जाता है? तो डीटीपी का मतलब क्या हो गया आपको, यहाँ पे डिप्थीरिया हो गया, टी फोर टेटनस हो गया, राइट, और पी फोर क्या हो गया, हुपिंग सॉरी पर्ट्यूसिस होता है, ठीक है, यानी हुपिंग कफ को बोलते हैं यहाँ पे पर्ट्यूसिस, यानी हुपिंग कफ, राइट। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, वयस्क मनुष्य में हृदय चक्र यानी कार्डियक साइकिल का समय कितना होता है? तो 0.8 सेकेंड। उसके बाद है मछलियों में श्वसन यानी अंग हेतु यानी सांस लेने रेस्पिरेशन वाला जो अंग कौन सा है, तो वो है गिल्स, क्लोम यहाँ पे हिंदी में लिखा हुआ है। वाटसन व किक्र जो है, वाटसन व किक्र को जीव विज्ञान के किस खोज के लिए नोबेल प्रकार जो पुरस्कार है वो प्रदान किया गया था? तो डीएनए के जो डबल हेलिकल मॉडल की खोज किया था उन्होंने। बैक्टीरिया की खोज किसने की थी? तो इसका उत्तर होगा एंटोनी वन लीवेनहॉक ने। ओके, विज्ञान की शाखा यानी एग्रोस्टोलॉजी किसका अध्ययन किया जाता है? तो एग्रोस्टोलॉजी नाम से समझ गए भाई, घास की बात हो रही है यहाँ पे। ने फिर एक नेक्स्ट क्वेश्चन है आपको, मानव शरीर में विटामिन के का निर्माण किस अंग में होता है? तो कोलोन में, बैक्टीरिया द्वारा। उसके बाद है पीडियाट्रिक्स, पीडियाट्रिक्स जो है का संबंध किससे है? तो बच्चों के रोगों से है। हाइपोग्लाइसीमिया नामक रोग जो है रक्त में किसकी कमी होती है? तो वो होता है ग्लूकोज की कमी होती है। हाइग्रोमीटर से क्या नापा जाता है? तो रिलेटिव ह्यूमिडिटी नापा जाता है ना, आपेक्षिक आर्द्रता कितना है। हाइड्रोमीटर रिलेटिव डेंसिटी, यहाँ देखिए हाइग्रोमीटर है तो आपको रिलेटिव ह्यूमिडिटी यहाँ पे डेंसिटी अगर मेजर करना है तो हाइड्रोमीटर का यूज होता है। फिर एक क्वेश्चन आ रहा है, रेड लाइट का जो रासायनिक नेम क्या है? P B three O O four है ना, लीड ऑक्साइड, ट्राई ऑक्साइड है, सॉरी टेट्रा ऑक्साइड हो यहाँ पे। और उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, रासायनिक दृष्टि से चीनी क्या है? तो चीनी क्या है भाई? कार्बोहाइड्रेट है। अगर आपको इंस्टेंट एनर्जी चाहिए तो आपको कार्बोहाइड्रेट यानी ग्लूकोज का हम क्या करते हैं, इंटेक करते हैं, ठीक है, यानी हिंदी में क्या बोला जाए इसको, सेवन करते हैं शायद से, ठीक है। फिर एक इसके बाद जो क्वेश्चन है, किस खनिज को बेवकूफ़ यानी वही फुल्स गोल्ड कहा जाता है? तो पायराइट को कहा जाता है। एंटीपायरेटिक दवा ली जाती है अगर बुखार अगर आपको कम करना है तो। पायरेटिक का मतलब ही समझ सकते हो, ये आपको टेम्परेचर जब ज़्यादा हो यानी या कुछ आग हो या इससे रिलेटेड होगा तो पायरेटिक का यूज़ करते हैं, राइट। और पायरेटिक के अगेंस्ट अगर आपको किसी चीज़ का यूज़ करना है तो हो गया एंटीपायरेटिक, और एंटीपायरेटिक में आपको पता है बुखार कम करने के लिए हम इसका यूज़ करते हैं। फोटोग्राफी में प्रयुक्त हाइफो रासायनिक रूप से क्या है? तो ये है सोडियम थाइसल्फेट। मूत्र का पीला रंग जो है किसके कारण होता है? वो होता है यूरोक्रोम के कारण। हाइपोकॉन्ड्रिया बीमारी क्या होती है? अपने स्वास्थ्य के विषय में असामान्य मानसिक चिंता की बीमारी ही हाइपोकॉन्ड्रिया है।
नेत्रदान में रोगी में आंख का किस भाग का जो है प्रतिरोपण यानी ट्रांसप्लांटेशन किया जाता है? आपने ये मतलब अब देखा होगा कि जो नेत्रदान किया जाता है या बॉडी पार्ट्स जो है काफ़ी डेथ मतलब मरने के बाद जो है इसको दान कर दिया जाता है, ये जो है दूसरे या हॉस्पिटल में जो है निकाल दिया जाता है। तो एक्चुअली ट्रांसप्लांटेशन जो होता है किसका, नेत्र का मतलब आँख का। तो कौन सा पार्ट जो है आँख का निकाला जाता है, तो वह है कॉर्निया का। उसके बाद है पेलेग्रा की अगर बात करें, ये किस कमी के कारण होता है, तो वो आपको पता होना चाहिए नियासिन के कारण होता है। क्या? नियासिन के कमी के कारण होता है। चंद्रमा के तल से आकाश का काला दिखना किस का, कारण होता है, तो प्रकाश का प्रकिरण के कारण। उसके बाद है खसरा यानी मिजल्स का होने का कारण क्या है, तो वायरस। समान स्थितियों में हृदय से आने वाली जो रक्त का कितना प्रतिशत भाग जो है गुर्दे को मिलता है, तो सिर्फ चौबीस परसेंट। नायलॉन जो प्लास्टिक्स होता है के आविष्कारक कौन थे, तो वह थे यहाँ पे आ जाइए कारोथर्स उन्नीस सौ सैंतीस में। उसके बाद है रूटाइल किस धातु का अयस्क है, तो टिटेनियम का। लेड ऑक्साइड पीबीओ का व्यापारिक नाम क्या है, तो आपको litharge. Hindustan organic chemicals limited ये एक्चुअली कहाँ स्थित है, तो ये आपको महाराष्ट्र में कोलबा एक जगह है वहाँ पे ये स्थित है। स्तनधारी प्राणियों में यानी मैमल्स की बात हो रहा है, में रक्त का सबसे अधिक तापमान किस पशु का होता है, तो व्हेल में। ठीक है, ये भी अच्छा क्वेश्चन है। उसके बाद है रेडियो एक्टिव, जो रेडियो एक्टिविटी होता है, रेडियो एक्टिविता की अगर बात करें इसकी इकाई क्या होता है, बैक्वेरल होता है। ध्वनि से संबंधित विज्ञान क्या होता है, एकॉस्टिक होता है। इलेक्ट्रॉन का विराम ऊर्जा क्या होता है, zero point five one M E V होता है। उसके बाद होता है कि परिदीप्ति घनत्व का मात्रक क्या होता है, तो लक्स। बादल का हवा में तैरना का कारण क्या होता है, सेम चीज यानी विस्कोसिटी, ठीक है, और डेंसिटी कम होता है, सिंपल सी बात है, इसीलिए वो तैरता रहता है। उसके बाद होता है जीवन के उद्भव का प्रथम वैज्ञानिक विवरण किस वैज्ञानिक ने प्रस्तुत किया था, तो वो आपके हो जाएंगे ए आई ओपेरिन ने। इंसुलिन की खोज किसने किया था, तो एफ जी बेंटिंग ने। विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है, एस्कॉर्बिक एसिड। सुपर फॉस्फेट उर्वरकों का सूत्र क्या है, तो इसका आंसर क्या होगा आपको, कैल्शियम, यहाँ पे देखिए C A H two P O four, ठीक है, ये है सुपर फॉस्फेट का उर्वरकों का सूत्र। नेक्स्ट है पानी का अधिकतम घनत्व यानी मैक्सिमम डेंसिटी ऑफ वाटर जो है किस टेम्परेचर पे होता है, तो चार डिग्री सेल्सियस पे होता है। उसके बाद है एपिलेप्सी रोग जो है किससे संबंधित हो, नाड़ी संस्थान से। ड्रॉप्सी की बीमारी किन के लिए कौन सा मिलावटी तेल उत्तरदायी पाया गया है, तो वो है आर्जीमोन का, ठीक है, इसके कारण क्या होता है, ड्रॉप्सी का बीमारी होता है। हड्डियों में फॉस्फोरस किस रूप में पाया जाता है, तो कैल्शियम और फॉस्फेट के रूप में। किस उपकरण द्वारा ध्वनि तरंगों का प्रयोग करके समुद्र की गहराई नापी जाती है, तो सोनार का, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि मूत्र में एल, एल्बुमिन आने से किस अंग के गड़बड़ होने का संभावना हो जाती है? याद रखिए किडनी का। मैनोमीटर से क्या नापते हैं? गैस का, गैसों का जो दाब है यानी प्रेशर है उसको नापते हैं। पायरोडॉक्सिन का किसका रासायनिक नाम है? तो विटामिन बी सिक्स का। मैनोमीटर से क्या नापते हैं? गैस का दाब। चार अर्ध आयुओं के पश्चात किस रेडियो एक्टिव पदार्थ का कितना भाग अविघटित रह जाएगा? एक बटे छः भाग या परसेंटेज में बदलो तो six point two five percent होगा आपको। उसके बाद है जेरोफ्थैल्मिया यानी शुष्क छिपाक का कारण क्या है? तो विटामिन ए की कमी। सोडियम के किस यौगिक को वाटर ग्लास कहा जाता है? तो सोडियम सिलिकेट को। ये भी काफ़ी बार क्वेश्चन पूछा आपको ये देखने को मिला होगा, ठीक है। जो अलग अलग जो है एग्जाम्स में ये क्वेश्चन काफ़ी बार रिपीट हो चुका है, तो इसको नोट डाउन कर लीजिएगा। चुंबकीय दृष्टि से ऑक्सीजन क्या है? तो वो है आपको पैरामैग्नेटिक यानी अनुचुंबकीय। एक रेडियो एक्टिव तत्व का परमाणु जो परमाणु क्रमांक यानी जेड है, इसके इससे एक बी कण उत्सर्जित होने पर यह कितना हो जाएगा? ठीक है, तो जेड प्लस वन हो जाएगा। रदरफोर्ड में भौतिकी किस मूल कण की खोज थी? तो प्रोटॉन की थी। रक्त का थक्का किस रोग में नहीं जमता भाई? तो वो हीमोफीलिया में। डीएनए उपस्थित रहता है केंद्रक में, सेंटर में, ठीक है, जो न्यूक्लियस का सेंटर है वहाँ पे डीएनए रहता है, और आरएनए तो भाई डीएनए में भी आपको रहेगा, सेंटर में भी और बाहर में भी वो रहता है, ठीक है। उसके बाद है अनुवांशिकता की भूमिका किसने निर्दिष्ट की थी? अच्छा, तो ग्रेगर जॉन मेंडल ने किया था। हेरिडिटरी यानी इनको फादर ऑफ हेरिडिटरी भी बोलते हैं, तो किसने दिया था? ग्रेगर जॉन मेंडल ने। एक परमाणु द्रव्यमान इकाई यानी वन ए एम यू की पूर्ण रूप से ऊर्जा में परिवर्तित करने पर कितनी ऊर्जा मुक्त हो जाती है? तो इसका आंसर क्या होगा? नौ सौ इकतीस एम ई वी, राइट। पानी में हवा का बुलबुला किस प्रकार के लेंस का भांति कार्य करता है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अवतल लेंस की तरह, यानी जो भी ड्रॉप्स आपने देखा होगा पानी में जो भी बुलबुला जो निकलते हैं वो किस टाइप के जो है लेंस का जो है शेप लेते हैं, तो अवतल लेंस की जो है शेप लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इलेक्ट्रॉन वोल्ट किस भौतिक राशि का मात्रक है? तो ऊर्जा का। साबुन के बुलबुले में प्रकाश की घटना के कारण रंग दिखाई देते हैं। आपने देखा होगा, काफ़ी हमने बचपन में भी किया है, साबुन का जो साबुन और सर्फ का जो हम बुलबुला बना के ऊपर हवा में उड़ाते थे तो उसमें काफ़ी वो कलरफुल दिखाई देता था, ठीक है। उसका कारण एक्चुअली क्या था? तो उसका कारण था व्यतिकरण के कारण, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गतिमान आवेश उत्पन्न करता है, यानी इसका उत्तर होगा चुंबकीय क्षेत्र तथा विद्युत क्षेत्र दोनों।
डायनामाइट, फिर से हमने पढ़ा डायनामाइट, नहीं ये पहली बार आ रहा है शायद से। डायनामाइट का आविष्कार किसने किया था? तो अल्फ्रेड नोबेल ने किया था, वही इन्हीं के नाम पे नोबेल पुरस्कार है, आपको पता ही होगा। किस तारे का रंग किसका परिचायक होता है? ठीक है, तो तारे का ताप, अच्छा तो बोल रहा है कि कोई भी तारा है उसका अगर मान लीजिए चमकता है उसका वो एक्चुअली किस कारण से होता है, वो टेम्परेचर के कारण होता है, ठीक है। और आपको जैसे पता है कि कोई भी चीज़ अगर हिट होगा तो वो लाइट में रिफ्लेक्ट होता है, ठीक है। जैसा कि बल्ब हो गया तो उसका ही जस्ट एग्जाम्पल है आपको, हमारा जो हम जो तारे को देखते हैं तो वो क्यों होता है, क्योंकि वो टेम्परेचर के कारण, ठीक है, यानी गर्म तारे के जो क्या है ताप के कारण। Heavy water D two O, actually क्या है ये ड्यूटेरियम का ऑक्साइड यानी D two O deuterium oxide है। इसका है जो एटॉमिक वेट कितना होता है बी टू होगा आपको। उसके बाद है अर्जेंटाइट किस धातु का अयस्क है और है, तो मतलब ये है चांदी का। दूध का पीएच वैल्यू कितना होता है 6.6। मनुष्य के शरीर में पित्त कहाँ बनता है तथा कहाँ इकट्ठा होता है, तो बनता कहाँ पे, तो यकृत में बनता है और जो इसको स्टोर किया जाता है वो है गॉल ब्लैडर में किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है मानव शरीर की सबसे छोटी मांसपेशी का क्या नाम है, तो आपका आंसर क्या होगा, स्टेपिडस होगा। हिस्टोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है, तो टिश्यू को किया जाता है। न्यूटन पर केजी जो है किसका आपको भौतिक राशि का मात्रक है, तो एक्सेलरेशन का है। आयोडीन टिंचर क्या है, एक्चुअली आयोडीन का जो है अल्कोहलिक विलयन है। रेडियो तरंगे वायुमंडल के किस मंडल से परिवर्तित होती है, ठीक है, तो आयनोस्फीयर यानी ये रेडियो आपको जो रेज हैं, ठीक है, वो आपको पता है कि आयनो आयनोस्फीयर से यहाँ से उसको वापस रिफ्लेक्ट हो जाती है, तो कहाँ से आयनोस्फीयर इसका आंसर हो जाएगा। टमाटर का रंग पकने पर लाल क्यों हो जाता है, क्योंकि उसमें क्या होता है क्रोमोप्लास्ट के कारण। एक बार ये वाला क्वेश्चन एक बार चेक कर लीजिएगा, क्रोमोप्लास्ट इसका आंसर सही है आंसर है कि नहीं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है इकोलॉजी यानी पारिस्थितिकी का संबंध किससे है, तो जीव और पर्यावरण, पता है इकोलॉजी क्या होता है, ठीक है, जो जो रिलेशन होता है यानी जीव और पर्यावरण के जो सहसंबंध इंटररिलेशन इंटर रिलेशन बिटवीन किसका, जो लिविंग बींग्स हो गए और जो इन्वायरमेंट हो गया यानी सराउंडिंग्स हो गया आसपास, उनके बीच का जो इंटर रिलेशन होता है उसको इकोलॉजी बोलते हैं, ठीक है। भारत में अंतरिक्ष आयोग की स्थापना कब हुई थी, तो भाई उन्नीस सौ बहत्तर जून में हुई थी। सर्वप्रथम कृत्रिम जो कृत्रिम यानी आर्टिफिशियल जो गर्भाधान भारत में कब प्रारंभ किया गया, तो 1942 में। आई राइट क्या है, तो ये विकलांगों का कंप्यूटर है। पृथ्वी से पलायन यानी एस्केप वेलोसिटी, अभी हम बात कर रहे थे कि जो चंद्रमा पे जो है वायुमंडल वहाँ पे वहाँ पे इन्वायरमेंट नहीं होता क्योंकि वहाँ एस्केप वेलोसिटी काफ़ी कम होती है, राइट। और सेम चीज़ वही एस्केप वेलोसिटी अगर बात करें पृथ्वी पर कितना होता है, तो आपको होता है 11.2 किलोमीटर पर सेकेंड, राइट। तो इसका आंसर क्या होगा, जो पलायन वेग है पृथ्वी का कितना होना चाहिए, 11.2 किलोमीटर पर सेकेंड है।
इंद्रधनुष किसका उदाहरण है? तो अपवर्तन का, विक्षेपण का और पूर्ण आंतरिक परिवर्तन का, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुष्प विभिन्न रंगों का होता है क्योंकि उनमें पाया जाता है एंथोसाइनिन। सेब को, जो सेब का जो खाने वाला भाग है तो वो होता है रसदार थैलेमस। मानव शरीर में एक मिनट में कितनी बार जो है हार्ट बीट करता है? तो वो है बहत्तर बार। स्वयं बिना बदले रासायनिक अभिक्रिया अभिक्रिया की दर में परिवर्तन लाने वाला पदार्थ को क्या कहते हैं? तो वो हो गया आपको कैटलिस्ट यानी उत्प्रेरक। फ़ारेनहाइट पैमाने के अनुसार पानी का सामान्य क्वथनांक जो है कितना होता है? 212 डिग्री फ़ारेनहाइट। समान परमाणु संख्या लेकिन अलग द्रव्यमान संख्या वाले जो अणु होते हैं उसको क्या कहते हैं? तो आइसोटोप आइसोटोप कहते हैं। इंसुलिन की खोज किसने किया था? तो एफ जी बैंटिंग ने किया था। बोकारो स्टील प्लांट किस देश के सहयोग से बना है? तो पूर्व सोवियत संघ के हेल्प से बना है। राष्ट्रीय विज्ञान दिवस जो है आपको 28 फरवरी को मनाया जाता है। राइबोफ्लाविन जो है विटामिन बी टू को कहा जाता है। मधुमक्खियों के काटने पर किसके कारण दर्द होता है? तो वह है फॉर्मिक एसिड का। संवेग कैसी राशि है? सदिश अथवा अदिश? तो होगा इसका आंसर होगा सदिश। अब आ रहा आपको हेमेमाइट, ठीक है, हेमेटाइट किसका अयस्क है? तो यह आयरन का अयस्क है। सूर्य में ऊर्जा का निर्माण किस प्रक्रिया से होता है? तो आपको पता है नाभिकीय संलयन या न्यूक्लियर फ्यूजन के द्वारा। भूपर्पटी की अगर बात करें, भूपर्पटी में सर्वाधिक पाया जाने वाला तत्व कौन सा है? ठीक है, तो वो आपको ऑक्सीजन सबसे ज़्यादा पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ध्वनि का वेग अनुमानतः कितना होता है? तो 330 मीटर पर सेकेंड होता है। पानी का घनत्व जो है किस ताप पर अधिकतम होता है? तो आपको चार डिग्री सेल्सियस पर हमने देखा कि पानी का जो डेंसिटी होता है यानी मैक्सिमम डेंसिटी होता है चार डिग्री सेल्सियस पे। नेक्स्ट है, सर सी वी रमन को भौतिकी का नोबेल पुरस्कार कब दिया गया? उनको 1930 में दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य शरीर की सबसे लंबी हड्डी क्या है? फीमर। ब्लू विट्रोल के नाम से जाना जाता है वो है कॉपर सल्फेट। पौधे को किस भाग से हल्दी प्राप्त होती है? तो ऑफकोर्स तना से होती है। होलोग्राफी किसकी तकनीक है? तो वस्तु के जो त्रिविमीय प्रतिरूप को अंकित करने एवं पुनर्वृत्ति को करने की, ठीक है। इंसुलिन की खोज किसने किया था? तो एफ जी बेंटिंग ने किया था। हड्डियों में फॉस्फेट किस रूप में पाया जाता है? तो आपने देखा कैल्शियम फॉस्फेट के रूप में। मैनोमीटर से क्या नापा जाता है? गैस का दाब। उसके बाद है टेरामाइसिन नामक जो एंटीबायोटिक किस जीवाणु से प्राप्त होता है? तो स्ट्रेप्टोकोकस रिमोसस से, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, ध्वनि की चाल पर दाब का क्या प्रभाव पड़ता है? तो कोई प्रभाव नहीं पड़ता इसका। इसके बाद है कॉस्मिक रेज यानी कॉस्मिक किरणों की खोज किसने किया था? तो आर ए मिलिकन ने किया था। चालक की वैद्युत जो प्रतिरोधक का मात्रा क्या है? तो ओम। पृथ्वी का औसत घनत्व कितना है? तो 5.5 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब। जर्मन सिल्वर जो है में कौन कौन से जो संघटक होते हैं? तो तांबा, निकल और जिंक। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, चुंबक झुकाव की समान स्थिति दर्शाने वाली रेखा को क्या कहते हैं? राइट, उसको बोलते हैं आइसोक्लिनिक, ठीक है, आइसोक्लिनिक रेखा कहते हैं उसे। पक्षियों की पूंछ उनके किस काम आती है? तो ऑफकोर्स हवा में उतर उड़ते समय जो संतुलन बनाए रखने के लिए। कोशिका का ऊर्जा घर किसे कहते हैं? अच्छा, कोशिका का ऊर्जा घर किसे कहते हैं, यानी पावर हाउस ऑफ सेल किसे कहते हैं? तो माइटोकॉन्ड्रिया कहते हैं। घरों में बिजली सप्लाई के लिए तीन तरह के तारों का प्रयोग करते हैं, ठीक है, एक तो लाइव होता है, एक न्यूट्रल होता है और दूसरा जो अर्थिन होता है, राइट। और इसी क्रम में तारों का रंग भी होता है, ठीक है। और क्या क्या होगा? तो लाइव के लिए लाल हो जाएगा, न्यूट्रल के लिए काला और अर्थिन के लिए हरा हो जाएगा। ये बेसिक आपको आप नॉलेज है जो आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट है आपका ध्रुव तारा अपने स्थान पर स्थिर जो है प्रतीत क्यों प्रतीत क्यों होता है, ठीक है, तो पृथ्वी के घूर्णन अक्ष के सीधे सीध में होने के कारण, ठीक है। तारा बनने की प्रक्रिया का प्रभाव जो है किन गैसों से होता है? तो हाइड्रोजन व हीलियम हीलियम से। कृत्रिम उपग्रह में ऊर्जा का स्रोत क्या है? तो भाई सौर बैटरी। आकाश का सबसे चमकीला सितारा कौन सा है? साइरस। ऑक्सीकरण की जो क्रिया होती है उसमें इलेक्ट्रॉनों में क्या होता है? लाभ या हानि? तो हानि होगा। नोबल गैस हो, जो नोबल गैस होते हैं किस अन्य परमाणु से क्रिया क्यों नहीं करती? तो नोबल गैस आपने पता क्योंकि वो ऑलरेडी स्टेबल होते हैं और उनके जो जो बाहरी इलेक्ट जो वैलेंस है, मतलब क्या बोलते हैं उसको, बाहरी जो कक्ष में क्या होता है, टोटल आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं, यानी ऑलरेडी वो स्टेबल होते हैं, तो इसलिए वो किसी के साथ जो है शेयर नहीं करते। तो इसका आंसर क्या होगा? क्योंकि इनकी बाहरी कक्षा में आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं। नेक्स्ट है पानी में जो अगर आप साबुन घोलते हैं से इससे क्या होगा कि पृष्ठ तनाव पर क्या प्रभाव होता है? तो पृष्ठ तनाव के कम हो जाता है। पटाखों में लाल रंग किस तत्व के उपस्थिति के कारण होता है? तो भाई ये स्ट्रोंशियम के कारण होता है। नेक्स्ट है फलों फलों को पकाने के लिए किस गैस का प्रयोग होता है? तो एथिलीन का प्रयोग होता है, ठीक है। नेक्स्ट है फलों का अध्ययन को क्या हम बोलते हैं, मतलब क्या कहा जाता है? तो पोमोलॉजी। रक्त कोष में रक्त किस रसायन के साथ मिलकर रखा जाता है? यानी सोडियम नाइट्रेट और डेक्सट्रेट के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रकाश में अगर ध्रुवण की घटना क्या सिद्ध करती है? तो प्रकाश की तरंगे अनुप्रस्थ तरंगे यानी ट्रांसवर्स वेव होती हैं।
एक प्रकाश वर्ष में कितने होते हैं, मतलब एक प्रकाश वर्ष में होते हैं आपको 9.46 point four six into to power twelve kilometre, ठीक है। लाइट ईयर्स की बात कर रहा है जो कि यूज़ किया जाता है डिस्टेंस को मेजर करने में। फोटोग्राफी में प्रयोग किए गए होने वाले जो हाइपोविलियन का रासायनिक नाम क्या है, सोडियम थाइसल्फेट है। हुक्म का नियम विज्ञान के किस शाखा से संबंधित है, वह है भौतिक विज्ञान से। डॉपलर का प्रभाव जो है किस क्षेत्र से संबंधित है, ध्वनि तथा प्रकाश से। मेंडल का नियम जो है किससे संबंधित है, अनुवांशिकता से, हेरेडिटरी से। स्टील पर जिल की जो है परत चढ़ाने को क्या कहते हैं, तो गैल्वेनाइजेशन कहते हैं। यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में अगर बदलना हो तो वो यंत्र क्या होगा, डायनामो हमने पढ़ा। सूक्ष्म कणों की किसी द्रव व गैसों में दिशाहीन स्वच्छंद जो है गति को क्या कहते हैं, तो वो होता है ब्राउनियन मूवमेंट। यानी ब्राउनियन मूवमेंट आपने पढ़ा होगा, स्कैटरिंग ऑफ लाइट को बोलते हैं, जो सॉरी पार्टिकल्स को बोलते हैं ना, जो पार्टिकल्स जो है मूवमेंट करते हैं तो उसी को हम बोलते हैं ब्राउनियन मूवमेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विज्ञान की शाखा फोटोसोनिक्स, फोटोसोनिक्स से किसका अध्ययन किया जाता है, ठीक है। तो फोटोसोनिक्स से जो पौधों पर ध्वनि का प्रभाव है उसका अध्ययन किया जाता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रेस्कोग्राफ यंत्र से क्या जाना जा सकता है, तो पौधों के बढ़ने की दर कितने रेट से जो है कोई प्लांट जो है कितने रेट से बढ़ रहा है, तो इसे इसका अगर मेजर करना है तो हम क्रेस्कोग्राफ का यूज़ करते हैं। प्रोटीन किन से मिलकर बना होता है, तो आपको पता हो कि एमिनो एसिड से, एमिनो अम्लों से बना होता है। विटामिन सी अम्लीय है या क्षारीय, तो भाई अम्लीय है। उसके बाद है बैलिस्टिक गैल्वेनोमीटर से क्या नापते हैं, तो क्षणिक आवेश यानी ट्रांजिशन ट्रांजिशन जो चार्ज होता है उसको नापते हैं। उसके बाद आपने संट पढ़ा होगा, संट एक्चुअली क्या होता है, स्थायी रूप से उपयोग किस यंत्र में किया जाता है, तो एमीटर में किया जाता है। रक्त कोष में रिक्त किस रसायन के साथ जो है मिलकर रखा जाता है, तो हो गया सोडियम नाइट्रेट व डेक्सट्रेट के साथ। कॉपर सल्फेट का जो को किस अन्य नाम से आमतौर पर जाना जाता है, तो वो है ब्लू विट्रियल से, विट्रियल के नाम से। तो कॉपर आया यानी ब्लू हो गया इधर पे, राइट, ब्लू विट्रॉयल के नाम से जाना जाता है। उसके बाद आप कोबोल यानी छोड़ दीजिए, कॉमन बिजनेस ओरिएंटेड लैंग्वेज, ये नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाते हैं। गैस विसरण का नियम यानी law of diffusion of gases किसने प्रतिपादित किया था, तो आपको ग्राहम ने किया था, ठीक है। खाने के सोडे का रासायनिक नाम क्या है, तो सोडियम बाइकार्बोनेट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केल्विन पैमाने पर सामान्य वायुमंडलीय दाब पर पानी का क्वथनांक जो है कितना होता है, तो 373 केल्विन होता है। भारतीय मोर का जीव वैज्ञानिक नाम क्या है, तो पेपो क्रिस्टेसस क्रिस्टेटस है।
शरीर में रक्तलापता की बीमारी को किस नाम से पुकारा जाता है? तो एनीमिया। लाइटनिंग कंडक्टर का आविष्कार करने वाली अमेरिका वैज्ञानिक, जो अमेरिकी वैज्ञानिक थे उनका नाम क्या था? बेंजामिन फ्रैंकलिन। उसके बाद है 98.6 डिग्री फ़ारेनहाइट तापक्रम का जो मान सेंटीग्रेड इकाई में कितना होता है? तो 37 डिग्री सेल्सियस होता है। प्रकृति में सबसे अधिक मात्रा में पाया जाने वाला कार्बनिक यौगिक क्या है? सेल्यूलोज है, ये ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं हम। विद्युत की वह मात्रा जिससे 108 ग्राम चांदी कैथोड पर जमा होती है उसको क्या कहते हैं? उसको बोलते हैं एक फैराडे। पृथ्वी की आयु किस विधि से ज्ञात करते हैं? तो यूरेनियम डेटिंग विधि से। उसके बाद आ रहा है नागासोगो, जो नागासाकी पे जो गिराया गया परमाणु बम का किसका प्रयोग किया गया था? उसमें प्लूटोनियम का प्रयोग किया गया था। किस वैज्ञानिक के प्रयोग से यह साबित हुआ कि डीएनए का एक जो है अनुवांशिक पदार्थ है? तो आपको क्या होगा? हर्ष और एवं चेज। उसका नेक्स्ट क्वेश्चन आपको सिरके में कौन सा अम्ल होता है? तो एसिटिक एसिड होता है। हेमेटाइट खनिज में से कौन सा धातु प्राप्त होती है? तो वह है लोहा। विटामिन सी का जो जो रासायनिक नाम है उसको है एब्सॉर्बिक एस्कॉर्बिक एसिड, राइट। कौन सा जो है कार्बनिक यौगिक सर्वप्रथम संश्लेषित यानी सिंथेसाइज किया जा गया है? तो वह यूरिया। सोडियम की खोज करने वाले वैज्ञानिक का नाम क्या था? हुफ्री डेवी, हिफ्री डेवी, ठीक है। उसके बाद है आपको जिन तत्वों की परमाणु संख्या समान परंतु द्रव्य जो द्रव्यमान भिन्न भिन्न होते हैं वे कहलाते हैं आपको आइसोटेप आइसोटोप्स यानी समसायनिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपको कि केवराटो मलेशिया या जीरो जीरो थैलेमिया, ठीक है, जीरो थैलेमिया जो है रोग किस विटामिन की कमी से होती है? अच्छा, तो जीरो थैलेमिया की बात हो रहा है तो ये विटामिन ए की कमी से होता है। टमाटर फलों जो टमाटर फलों का रंग होता रंग जो है वो किन कारण होता है? लाइकोपिन, ठीक है, ये सही आंसर है लाइकोपिन। इससे पहले जो क्वेश्चन आया था वो उसमें शायद से क्वेश्चन जो आप एक बार देख लीजिएगा, मेरे को लग रहा है उसका आंसर जो है गलत था शायद से, तो उसका सही आंसर होना चाहिए था लाइकोपिन। उसके बाद है क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन किस परिवार के तत्व हैं? तो भाई हैलोजन, ठीक है, आपको पता है कि हैलोजन सेवेंटीथ ग्रुप जो है उस ग्रुप से बिलोंग करते हैं ये सारे। बिजली चमकने के कारण हवा में मौजूद ऑक्सीजन और नाइट्रोजन का कुछ भाग जिस किसमें परिवर्तित हो जाता है? तो नाइट्रोजन ऑक्साइड का काफ़ी अच्छा बेहतरीन क्वेश्चन है भाई अभी तक का, ठीक है। नाइट्रोजन ऑक्साइड में संकट जो संकट अवस्था में हमें प्रतिकूल परिस्थिति से निपटने के लिए कौन सा ग्रंथि का स्रावण तैयार करा करता है? ठीक है, तो होगा एड्रिनल का। मादा एनोफिलिस मच्छर के जो है मुखांग में चुभने वाली अंग होते हैं वो होता है मैक्सिला और मैंडिबल।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हैवी वाटर से पूछा गया फिर से, परमाणु भट्टियों में जो जा, जा सॉरी भारी जल है का प्रयोग किस रूप में किया जाता है? तो मंदक के रूप में किया जाता है। यानी परमाणु भट्टियों में जो है क्या है, हैवी वाटर का जो है यूज जो है किस फॉर्म में किया जाता है? तो मंदक के रूप में किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो क्वेश्चन है वो है आपका गोताखोर समुद्र के अंदर जो सांस लेने के लिए किन गैसों का मिश्रण का उपयोग करते हैं? ठीक है, जो स्विमर होते हैं जब वो पानी के अंदर जाते हैं तो कौन सा जो गैस का यूज़ करते हैं, जो सिलेंडर यूज़ करते हैं अपने पीछे जो कैरी करते हैं उसमें कौन सा गैस होता है, ठीक है, कौन कौन सा गैसों का मिश्रण होता है, तो वो होता है हीलियम और ऑक्सीजन का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जूल पर सेकेंड जो है किसका मात्रक है? भाई पावर का है। फेरेल का नियम हवा के किस भौतिक कार्य से संबंधित है? तो दिशा से संबंधित है। फोबोस और आपको डोयोस जो है किस ग्रह के उपग्रह हैं? तो मंगल ग्रह के हैं। इंजेक्शन देते समय प्रयुक्त जल किस विधि द्वारा तैयार किया जाता है? तो आसवन के द्वारा किया जाता है। गंधक के साथ रबर को गर्म करने की क्रिया को क्या कहते हैं? वल्कनाइजेशन, या हिंदी में बोले तो वल्कनीकरण। बैक्टीरियो बैक्टीरियोफेज, अच्छा बैक्टीरियोफेज क्या है? ठीक है, तो बैक्टीरियोफेज एक्चुअली है क्या? तो ये बैक्टीरिया का परजीवी वायरस है। नेक्स्ट क्वेश्चन है रेडियो एक्टिविटी से क्वेश्चन है, रेडियो एक्टिवता यानी रेडियो एक्टिविटी में बीटा जो किरणें होती है वो क्या होती है? वो होती है ऋणावंशित, ठीक है, ऋणावंशित। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपको कांच पर लिखने के लिए किस अम्ल का प्रयोग किया जाता है? तो आपका आंसर होगा हाइड्रोजन फ्लोराइड एसिड का, ठीक है, कौन सा एसिड? हाइड्रोजन फ्लोराइड एसिड का यूज किया जाता है। शुद्ध सोना कितने कैरेट का होता है? तो 24 कैरेट का होता है। किसी चालक के सिरों के बीच विभवांतर उसमें बहने वाली धारा के समानुपाती होता है, यह नियम है ओम का नियम, ठीक है, ओम का जो लॉ है ये एक्चुअली दिया गया और किसी चालक के सिरों के बीच विभवांतर उसमें बहने वाली धारा के समानुपाती होती है, ठीक है। स्टार्च को माल्टोज में परिवर्तित करने वाला एंजाइम है, उसको क्या बोलते हैं? एमाइलेज। परमाणु घड़ी किस प्रभाव के अंतर्गत कार्य करती है? तो आपको किस, इसका आंसर क्या होगा? आपका पीजो इलेक्ट्रिक प्रभाव, ठीक है ना, पीजो इलेक्ट्रिक प्रभाव इसका आंसर, राइट आंसर होगा। प्रत्येक पदार्थ में उसके द्रव्यमान के कारण ऊर्जा भी होती है, यह सिद्धांत किस वैज्ञानिक ने प्रतिपादित किया था? तो आइंस्टाइन ने किया था। आग लगाने वाला जो नापाम बम है, यानी नापाम बम जो है आग लगाने के लिए यूज किया जाता है, में आग उत्पन्न करने वाला जो मुख्य पदार्थ कौन सा होता है? तो वो होता है नेफ्थेनेट पामेंटेट, ठीक है ना, पामिटेट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हवाई जहाज को बनाने में कौन से फाइबर का प्रयोग किया जाता है? तो कार्बन फाइबर आपका राइट आंसर होगा। जल के प्रवाह में कौन सा नियम लागू होता है? तो वो है बर्नौली का नियम।
वायु में ध्वनि का वेग जो है किस अवस्था में बढ़ जाता है? तो आर्द्रता बढ़ा जो है बढ़ जाने पर, राइट। I hope कि जो आपको जितने भी क्वेश्चंस हैं आपके जो है काफ़ी हेल्पफुल होने वाले हैं और आपको इस वीडियो को जो है आ, मतलब अगर आप मान लीजिए हो सकता है कि इसको आपको मतलब क्वेश्चंस आते हो बहुत सारे, है ना, या आपको स्लो लग रहा होगा तो आपकी स्पीड जो है आप इसको 1.5 पे करके भी आप इस वीडियो को देख सकते हो, राइट। थोड़ी मेरे जो हिंदी है उसको आप थोड़ा मैनेज कर लेना, ठीक है। मेरी हिंदी भाई, मेरा हिंदी एक्चुअली मीडियम नहीं है, फिर भी मैं आप सभी के लिए इसलिए लाया हूँ क्योंकि इसमें मैक्सिमम ऐसे कैंडिडेट्स हैं जो हिंदी मीडियम से है, राइट। सो मैं आप सभी को एक क्वेश्चन हिंदी में लेके आया हूँ और मैं फर्स्ट टाइम बता रहा हूँ किसी को कभी मतलब हिंदी में ऐसे पढ़ा रहा हूँ, अदरवाइज़ मैं आपको जो बाइलिंगुअल ही रखता हूँ, इंग्लिश में ही रखता हूँ, राइट। सो आप सभी कैंडिडेट्स के लिए मतलब काफ़ी मतलब मेहनत करके जो है मैं आप कंटेंट ला रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि हिंदी में कन्वर्ट करना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। तो I hope कि आप सभी को अच्छा लगेगा। तो आप इस कंटेंट तो आप सब्सक्राइब कर दो, लाइक कर दो, है ना, और बाकी शेयर करना है तो आप शेयर कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। आंसू में कौन सा एंजाइम होता है जिससे जीवाणु मर जाते हैं? तो भाई लाइजोजाइम होता है। परमाणु रिएक्टर तथा परमाणु बम में मूल अंतर क्या है? तो परमाणु रिएक्टर में श्रृंखला अभिक्रिया यानी चेन रिएक्शन नियंत्रित होती है, जबकि परमाणु बम में अनियंत्रित। किसी वस्तु का वेग दोगुना करने की उसकी गतिज ऊर्जा कितनी होती है? तो 4 गुना होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी के कमी किसी की कमी के कारण बर्फ पर चलना कठिन हो जाता है। सेम चीज वापस फ्रिक्शन यानी घर्षण की, अगर जहाँ फ्रिक्शन नहीं होगा तो चलना आपको मुश्किल हो जाएगा, इसलिए फ्रिक्शन जो है काफ़ी नेसेसरी है अगर आपको चलना है या कुछ मूवमेंट करना हो, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको झील में फेंके हुए पत्थर के डूबने पर उत्क्षेप यानी अपथ्रस्ट बल का आ, क्या होता है? तो उसका आंसर होगा आपको नियत रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिजली के बल्ब में फिलामेंट से जो कांच तक ऊष्मा किस विधि से संचारित होती है? तो वो होता है विकिरण से। अगर वायुमंडल ना होता तो दिन की लंबाई पर क्या प्रभाव पड़ता? तो आपकी दिन की लंबाई क्या हो जाती? कम हो जाती। किसके कारण खुले में रखा दूध कुछ देर बाद खट्टा हो जाता है? अभी हमने पढ़ा लैक्टिक एसिड जो है बन जाने के कारण, यानी ये बाई प्रोडक्ट हो जा, जो आपको सॉरी जो लैक्टोबैसिलस जो बैक्टीरिया है वो कन्वर्ट कर देता है आपको किसमें? लैक्टिक एसिड में, और इसीलिए खट्टा हो जाता है। उसके बाद है अभ्रक यानी मिका ऊष्मा और विद्युत के लिए क्रमशः होता है, वो आपका उत्तर क्या होगा इसमें? सुचालक और कुचालक। जब दो हल्के नाभिक मिलकर भारी नाभिक की रचना करते हैं तो उनमें कौन सी प्रक्रिया होती है? तो वो होता है नाभिकीय संलयन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपको फिर से वही एस्केप वेलोसिटी से क्वेश्चन पूछा गया कि पृथ्वी से पलायन वेग जो है का मान कितना होता है? 11.2 किलोमीटर पर सेकेंड होता है। आप सभी जो है आप मुझे मून का जो है एस्केप वेलोसिटी आप कमेंट सेक्शन में आप कमेंट करके बताइए कि मून का जो है एस्केप वेलोसिटी कितना होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, अत्यंत निम्न ताप पर, ताप पर भौतिकी के अध्ययन को क्या कहते हैं? ठीक है, तो क्रायोजेनिक्स कहते हैं। उसके बाद है किस तारे का रंग जो है किससे निर्धारित होता है? ये अभी हमने देखा था कि जो है कोई भी तारा है उसका अगर आपको रंग जो है निर्धारण करना है तो उसके टेम्परेचर पे किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपको रासायनिक दृष्टि से भारी जल यानी हैवी वाटर जो है क्या होता है? ड्यूटेरियम जो ऑक्साइड होता है। हीलियम को छोड़कर सभी अक्रिय गैसें की जो है बाहरी कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? तो आठ होते हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है आपको हीरा और ग्रेफाइट किसके अपरूप है? ठीक है, वो है कार्बन के, कार्बन के। किस गैस में सड़े अंडों की गंध आती है? तो वो है हाइड्रोजन सल्फाइड गैसों में। न्यूरॉन किसकी इकाई का नाम है? तो तांत्रिक जो तंत्रिका तंत्र की इकाई का, नर्वस सिस्टम है ना, आपने पढ़ा होगा, तो उसका जो इकाई कौन सा है? न्यूरॉन। लौंग के तेल का प्रमुख घटन है जो दांत का दर्द दूर करने में प्रयुक्त होता है, तो ये काफ़ी अच्छा इन्फॉर्मेशन है ना, घर में काफ़ी आपको ये सब देखने को मिलते हैं। अगर दांत में अगर कोई दर्द हो रहा हो तो आप भाई लौंग का तेल यूज़ करो, और उसमें एक्चुअली पाया जाता है तो वो होता है यूरेनॉल। क्या होता है? यूरेनॉल। नेक्स्ट है आइकोनोग्राफी के अंतर्गत किस चीज़ का अध्ययन जो है किया जाता है? इसका आंसर हो जाएगा इस शाखा के अंतर्गत जो मूर्तियों एवं प्रतिमाओं का अध्ययन किया जाता है। ठीक है, नाम से समझ सकते हैं, आइकॉन यहाँ पे यूज किया गया यहाँ पे। नेक्स्ट है जल में प्रकाश का वेग कितना होता है? तो आपको यहाँ पे आंसर हो जाएगा दो लाख पच्चीस हजार मिलीमीटर पर सेकेंड। एक पार्सेक कितने मीटर के बराबर होता है? तो एक पार्सेक इक्वल टू होता है three point zero nine into ten to power sixteen metre. यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। कोशिका का ऊर्जा गृह यानी पावर हाउस ऑफ सेल किस जो है कहे जाने वाला माइटोकॉन्ड्रिया का नाम जो सर्वप्रथम किसने दिया था? आप अगर लूसेंट स्टार्ट करोगे सेल में तो स्टार्टिंग से ये सब दिया गया, ठीक है। माइटोकॉन्ड्रिया जो है इसका जो नाम सबसे पहले किसने दिया था? सी वेंडर ने दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको है कि वेसेक्टोमी तथा ट्यूबटोमी जो है तत् क्या है, ठीक है। तो ये है संतान उत्पत्ति की क्षमता को रोकने के लिए पुरुषों की नसबंदी को वेसेक्टोमी तथा महिला को अगर नसबंदी करना हो तो उसमें ट्यूबटोमी का यूज मतलब ट्यूबटोमी कहते हैं, ठीक है ना। तो वेसेक्टोमी यानी अगर अगर कोई जो मेल है उसको अगर उसके नसबंदी करना हो तो उसको बोलते हैं वेसेक्टोमी और फीमेल में ट्यूबटोमी, ठीक है ना। साबुन घोल के बुलबुले रंगीन प्रतीत होते हैं क्योंकि प्रकाश के जो है व्यक्तिकरण के कारण यानी इंटरफेरेंस ऑफ लाइट के कारण। विटामिन ए का संग्रह किस अंग में होता है? तो यह यकृत अंग में होता है।
यदि हवा में O2 की सामान्य मात्रा के साथ साथ कार्बन जो ऑक्साइड भी हो तो मनुष्य का दम घुटने लगता है, क्योंकि हेमोग्लोबिन ऑक्सीजन के बजाय कार्बन डाइऑक्साइड से अधिक जो है तत्परता से संयोग करता है, ठीक है। तो आपने देखा होगा कि कहीं अगर किसी रूम में कोई अगर बंद रहता है और उसमें क्या है कि धुआं होने के कारण क्या होता है, उसकी वो बेहोश हो जाता है या हो सकता है उसकी डेथ भी हो सकती है, और ये कारण होता है कि कार्बन ऑक्साइड, ठीक है। कार्बन ऑक्साइड जो होता है क्या होता है, वो हमारे अंदर जब जाता है तो उसके कारण क्या होता है, वो ब्लड सर्कुलेशन को रोक देता है, ठीक है, यानी डेथ हो जाता है इसी कारण। जीवाणु यानी बैक्टीरिया को किन कारणों से एक पादप माना गया है, वो है आपको सेल वॉल की उपस्थिति के कारण, इसका राइट आंसर। मधुमक्खी की भाषा का अनुवाद करने वाला वह कौन वैज्ञानिक था जिसे नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो वो थे कार्ल ई वॉन फ्रिच, ठीक है। किस विटामिन की कमी से सूखा रोग होता है? तो विटामिन डी की कमी के कारण। खसरा रोग जो है किससे फैलता है? तो उत्तर आपका इसका आंसर क्या होगा, वायरस से। इंसुलिन की खोज किसने की थी? तो बैंटिक वेस्ट ने किया था। उसके बाद है हाइड्रोपोनिक्स किससे संबंधित है? तो भाई बिना मिट्टी पानी की जो खेती होती है, है ना, जहाँ मिट्टी की जरूरत नहीं है, सिर्फ पानी में आप जो है पौधे को लगा दो और वो प्लांट जो है, पौधा जो है उगना शुरू कर देगा, ठीक है। तो उससे बोलते हैं हाइड्रोपोनिक्स। आज के टाइम में जो है काफ़ी इसका यूज़ किया जा रहा है। उसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन है कॉड लिवर ऑयल जो है किस विटामिन के प्रचुर स्रोत होता है? तो वो होता है विटामिन ए और डी का। किस ताप पर एंजाइम सर्वाधिक जो सक्रिय होता है? उत्तर है आपको 40 डिग्री सेल्सियस। जब दो वस्तुओं की जब दो वस्तुएं किसी तीसरी वस्तुओं के तापनीय तापीय संतुलन में है तो वो परस्पर भी तापीय संतुलन में होती हैं, यह नियम कहलाता है जीरोथ लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स को बोलते हैं, ठीक है। यानी जब दो वस्तु किसी तीसरे वस्तु के तापनीय संतुलन में है तो वो परस्पर भी तापनीय संतुलन में होता है, राइट। तो ये जीरोथ लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स है, यानी ऊष्मा गतिकी का शून्यांक नियम। नेक्स्ट क्वेश्चन है रमन प्रभाव यानी रमन इफेक्ट, जो कि सी वी रमन को नोबेल पुरस्कार प्रदान हुआ था इसके लिए, का संबंध भौतिक विज्ञान के किस विषय से था? तो अल्फा किरणों से था। उसके बाद है पटाखों व बारूद में लाल रंग जो है किसके कारण होता है? तो अभी हमने थोड़ी देर पहले था, था कि स्ट्रॉन्शियम जो होता है उसके कारण जो रेड लाइट जो दिखता है जो पटाखों में। उसके बाद है जेट इंजन की जो कार्य प्रणाली किस भौतिकी राशि के संरक्षण पर आधारित है? तो संवेग संरक्षण के आधार पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है जीन, ये जो वर्ड है इसका प्रतिपादन किसने किया था? तो डब्ल्यू जोनेसन ने किया था, इसका राइट आंसर होगा।
नेक्स्ट अगर बात करें कंप्यूटर में जो हम आईसी चिप लगाते हैं वो एक्चुअली किस चीज़ का बनाता है? सिलिकॉन का बना रहता है। भारत की जो सिलिकॉन वैली जो है कहाँ पे है? बेंगलोर में। भोपाल दुर्घटना में किस गैस का रिसाव हुआ था? एमआईसी यानी मिथ मिथाइल आइसोसाइनेट का जो है इसमें जो है रिसाव हुआ था। कांच की समतल प्लेट को फोकस दूरी कितनी होगी? तो अनंत होगी। यदि कोई व्यक्ति दूर की वस्तुओं को स्पष्ट नहीं देख सकता है तो उसकी दृष्टि में कौन सा दोष लगा है? तो वो आपको मायोपिया यानी निकट दृष्टि। मानव शरीर की सबसे छोटी मांसपेशी जो मांसपेशी होता है उसका क्या नाम है? तो स्टेपिडस। पौधे के किस भाग में प्राय जो है पराग कणों का निर्माण होता है? तो ऑफकोर्स फूलों फूलों में होता है, ठीक है ना। एक इंच में कितने मिलीमीटर होता है? तो 25.4 जो है मिलीमीटर होता है। एलपीजी गैस का जो पूरा नाम क्या है? तो लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस, ठीक है, जो कि सबसे ज़्यादा इसमें क्या पाया जाता है? ब्यूटेन। उसके बाद आ रहा, आ रहा है आपको लाल, नारंगी, पीले, हरे रंग के प्रकाश के फोटोन में सबसे अधिक ऊर्जा किसमें होगी? ठीक है, लाल, नारंगी, पीले, हरे रंग के जो है प्रकाश के फोटोन में सबसे अधिक ऊर्जा किसमें होगी? ठीक है, तो हरा रंग इसका राइट आंसर होगा। चिकित्सा विज्ञान का जो जनक यानी फादर ऑफ मेडिसिन जो है किस जंतु वैज्ञानिक को कहा जाता है? ठीक है, तो इसको बोले, इसका आंसर होगा आपको हिपोक्रेट्स को। नेक्स्ट क्वेश्चन है जेनेटिक्स यानी आपको अनुवांशिकी के नियम बनाने वाले बनाने का जो श्रेय किस वैज्ञानिक को कहा जाता है, यानी फादर ऑफ जेनेटिक्स किसे कहा जाता है? ग्रेगर मेंडल को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपको मैगोलॉजी मैमोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? तो आपको पता है मैमोलॉजी है, यहाँ पे मैगोलॉजी शायद नहीं होना चाहिए, मैमोलॉजी होना चाहिए, स्तनधारी जंतुओं का। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है ओजोन गैस में किस किस आ, किस में किस तरह की गंध आती है? तो भाई सड़ी मछली की तरह। बोरेक्स रासायनिक दृष्टि से है सोडियम टेट्राबोरेट। मक्खी का जो लार्वा है उसको हम क्या कहते हैं? उसको बोलते हैं मैगट। बरगद के पेड़ के नीचे लटकने वाली जो मोटी जड़ें क्या कहलाती है? तो प्रॉप रूट्स कहलाती है। ये एनसीईआरटी में भी ऐसा दिया हुआ है, सारा चीज़ एक्सप्लेन किया हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपको फार्माकोनोज, एक मिनट, फार्माकोग्नोसी, ठीक है, फार्माकोग्नोसी में अध्ययन किया जाता है तो वो औषधीय पौधों का। कैलोमोल का जो रासायनिक नाम क्या है? मर्क्यूरस क्लोराइड, ठीक है, मर्क्यूरस क्लोराइड। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपको गैलेनियम, गैलेनियम का जो दूरदर्शी के अभिदृश्यक का फोकस दूरी 100 सेंटीमीटर तथा नेत्रिका की 2 सेंटीमीटर है, तो जो सामान्य दृष्टि यानी नॉर्मल विजन के लिए दूरदर्शी की लंबाई कितनी होगी? तो अंठानवे centimetre is the right answer, ठीक है। तारों व सूर्य की ऊर्जा का स्रोत क्या है? तो नाभिकीय संलयन। मैडम कुरी ने किस अयस्क से रेडियम प्राप्त किया था? तो भाई चिप ब्लेड से।
पिच ब्लेड से, ठीक है ना, इसका राइट आंसर होगा। शायद यहाँ पे टाइपिंग मिस्टेक हो गया है। रेशम की कीट अपने भोजन के लिए किस पौधे या पेड़ की पत्तियों का प्रयोग करता है? तो मलबेरी का, यानी सहतूत की पत्तियों का। खाद्य तेलों को किस प्रक्रिया से वनस्पति घी में बदला जाता है? तो आपको पता है कि हाइड्रो हाइड्रोजनेशन का जो प्रक्रिया होता है, जिसमें जो खाद्य तेलों को क्या है, वनस्पति घी में बदला जा रहा है। ध्रुवण किस प्रकार के तरंगों का गुण है? तो वो है अनुप्रस्थ यानी ट्रांसवर्स जो वेव्स हैं उस आ, के टाइप्स हैं। उसके बाद आता है, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, धातुओं के जो विद्युत की सुचालक होने का कारण क्या है? उनमें अधिक संख्या में मुक्त इलेक्ट्रॉनों की उपस्थिति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी धातु मजबूती में स्टील के बराबर किंतु जो भारत में उससे उससे लगभग आधी होती है? तो वो भारत में नहीं होगा, यहाँ पे बाहर होगा, ठीक है, वो होगा टाइटेनियम। पता है टाइटेनियम काफ़ी हल्का होता है बट काफ़ी मजबूत होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेलेग्रा से किसकी कमी होता है? तो वो आपका नियासिन। उसके बाद है, वाष्प घनत्व वाली जो गैसों के अणु भार कितना होगा? तो 28। सोने के आभूषण बनाने के लिए सोने में कौन सी धातु मिलाई जाती है? तो ऑफकोर्स तांबा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विषाणु के क्रिस्टल के रूप में सबसे पहले प्राप्त करने के लिए किस वैज्ञानिक को नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया था? वो तो वो थे स्टैनले को, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एसिड सोल यानी अम्लीय मृदा को सुधारने के लिए प्रयोग में लाते हैं, वो है चूना। यानी जो मिट्टी जो कि एसिडिक हो चुकी है, अगर आपको उसको सुधारना है तो उसमें चूना चूना का मिलावट कीजिए, वापस से ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्टार्च को अगर माल्टेज में परिवर्तित करने वाला कोई एंजाइम है तो वो एंजाइम है एमाइलेज। किस अंग की गड़बड़ी से मधुमेह की बीमारी होने की संभावना है? तो वो है पैंक्रियास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अवतल अवतलोत्तल, ठीक है, यानी कन्वो कॉनकेव कॉन्वेक्स लेंस कैसा है? ठीक है, कन्वर्जेंट है या डाइवर्जेंट है? यार इसमें यहाँ पे थोड़ा टाइप प्रिंट मेरे को लग रहा है इंग्लिश वाला भी गलती कर दिया है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? कन्वर्जेंट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रेरित विद्युत दाहक बल जो है फ्लक्स परिवर्तन की ऋणात्मक दर के बराबर होता है, यह किसका नियम कहलाता है? आपका आंसर हो जाएगा फैराडे का विद्युत चुंबकीय प्रेरण का नियम। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, पॉजिट्रॉन की खोज जो है कब और किसने किया था? तो भाई किसने किया था? 1932 में एंडर्स, एंडरसन ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस प्रकार के लोहे में कार्बन की मात्रा सबसे कम होती है? तो वो आपका हो जाएगा पिटवा लोहा, इसका राइट आंसर हो जाएगा। वाटर गैस किन दो गैसों का मिश्रण होता है? तो कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन का मिश्रण होता है, मिश्रण होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है एंटीपायराइट से क्वेश्चन। एंटीपायरेटिक्स अभी हम थोड़ी देर पहले पढ़ा था कि फायर के अगेंस्ट जो कोई भी चीज़ अगर मान लीजिए गर्म के अगेंस्ट या यूज़ करते हैं उसे हम बोलते हैं एंटीपायरेटिक्स का प्रयोग जो है किस कार्य के लिए किया जाता है, तो शरीर का अगर दर्द और बुखार उतारने के लिए। डीएनए का जो डबल हेलिक्स जो हेलिक्स मॉडल है, डबल हेलिक्स मॉडल किसकी देन है, तो वाटसन और क्रिक का। रॉबर्ट कोच को 1905 में नोबेल प्रकार जो पुरस्कार दिया गया था वो किस कार्य के लिए मिला था, तो सर्वप्रथम जीवाणुओं को कृत्रिम संवर्धन यानी आर्टिफिशियल कल्चर तथा एंथ्रेक्स और टीबी यानी का जीवाणुओं को अलग करने के लिए इनको जो है नोबेल पुरस्कार 1905 में दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है टैकोफेरल जो है किस विटामिन का रासायनिक नाम है, तो वो है विटामिन ई का। उसके बाद है कोलो कोलाइटिस जो है रोग में प्रभावित होने वाला अंग कौन सा है, छोटी व बड़ी आंतें, ठीक है, इसका आंसर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कोबाल्ट ऑक्साइड कांच के को कौन सा रंग प्रदान करता है, तो वो आपको गहरा नीला। रॉकेट के ऊपर जाने का जो सिद्धांत हमने देखा था, रॉकेट के ऊपर जाने का जो सिद्धांत वो कौन सा है, रेखीय संवेग का संरक्षण। डेनियल सेल का प्रयुक्त धा, जो धातु है उसको क्या बोलते हैं, तांबा और जस्ता। नीले लिटमस पत्र का जो है लाल कौन करता है, तो अम्ल यानी एसिड। ओरिजिन ऑफ जो है स्पीसीज, अच्छा द ओरिजिन ऑफ स्पीसीज जो है वो किसने लिखा है, तो चार्ल्स डार्विन ने लिखा है। पौधों में प्रोटीन निर्माण का जो के लिए जो आवश्यक तत्व है वो कि, वो कौन सा है, वो है नाइट्रोजन। नेक्स्ट क्वेश्चन है हाइड्रोपोनिक्स जो है किसे कहते हैं, यानी अगर पौधों को, ठीक है, मतलब मृदा विहीन संवर्धन यानी बिना मिट्टी के ही जो है आप अगर उसका प्लांटेशन करते हैं, उसको जो है पानी में ही अगर आप लगा के उस प्लांट को ग्रो करते हैं तो उसको बोलते हैं hydroponics. Is the right answer हो इसका होगा। उसके बाद है जंपिंग जीन का सिद्धांत किस वैज्ञानिक ने प्रतिपादित किया था, तो वह है बारबरा मैक्लिंटॉक, ठीक है, तो मैक्लिंटॉक ने दिया था इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन है मानव रक्त में प्राकृतिक रूप से पाए जाने वाला स्कंदरोधी यानी एंटीकोगुलेंट क्या है, तो इसका आंसर होगा हेपरिन। नेक्स्ट है मोनियाबिंद जो है मोतियाबिंद से शरीर का, ठीक है, मोनियाबिंद या मोतियाबिंद से शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है, तो आपका आंसर होगा आंख। प्लवन करती हुई वस्तु का भार होता है शून्य। दो आवेशित चालकों को जोड़ने पर शून्य आवेश जो है प्रभाव की शर्त शर्त है, आपका आंसर होगा दोनों समान विभव पर है। नेक्स्ट है जीव और निर्जीव के बीच की कड़ी, कैंसर होगा वायरस। केंद्रक की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी, तो रॉबर्ट ब्राउन ने किया था। उसके बाद है डायस्टेज एंजाइम, एंजाइम जो है किसका पाचन करता है, तो वो आपको स्टार्च का। डीएनए की जो है द्विकुंडलित संरचना किसने दी थी, वाटसन एंड क्रिक ने दिया था। रासायनिक दृष्टि से चीनी क्या है, एक सेक्रोज है, सक्रोज है, ठीक है, कार्बोहाइड्रेट्स। नेक्स्ट है नाभिकीय रिएक्टर में भारी जल का प्रयोग किसके रूप में किया जाता है, तो आपका आंसर क्या होगा, मॉडरेटर यानी मंदक के रूप में।
लेजर बीम की जो सहायता से त्रिविमीय यानी थ्री डी प्रतिबिंब बनाने की विधि क्या कहलाती है? तो वो आपको कहलाती है हेलोग्राफी। गन मेटल के संगठक तत्व क्या है? तांबा, टीन और जस्ता। सबसे बड़ा फूल किस पौधे का होता है? तो आपको रेफ्लेसिया का आंसर होगा, इसका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक्सोबायोलॉजी किसके जो अध्ययन, किसका अध्ययन कहलाता है? तो अन्य ग्रहों का जीवों का, अन्य ग्रहों के जीवों का। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है पेशियों में लैक्टिक एसिड का जमा हो जाने से हमें क्या होता है? तो आंसर होता है क्या, थकान जो है महसूस होता है, ठीक है। आपने देखा होगा कि लैक्टिक एसिड जो हमारे आ, मतलब आ, जो मांसपेशियों में क्या आता है, जम जाने से क्या होता है, हमें थकान जो है महसूस होने लगती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कालाजार नामक बीमारी का संक्रमण किसके द्वारा होता है? आपका इसका आंसर हो जाएगा सैंड फ्लाई के द्वारा। ग्रीन हाउस प्रभाव का मतलब क्या है? कि वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा में वृद्धि से ताप में वृद्धि, ठीक है, यानी हमारे जो वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड का जो मात्रा है वो उसके बढ़ जाने से क्या होगा, टेम्परेचर जो है बढ़ जाता है, ठीक है, और यही जो है क्लाइमेट चेंज का एक रीज़न है, green house effect. Next question है इलेक्ट्रॉन वोल्ट जो है किस भौतिक राशि का मात्रक है? तो वो उसका आंसर हो जाएगा ऊर्जा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि फास्टर ब्रिड टेस्टर रिएक्टर में कौन सा ईंधन प्रयुक्त किया जाता है? तो वो आपका आंसर होगा यूरेनियम, प्लूटोनियम, कार्बाइड। किस दृष्टि से यानी किस दृष्टि दोष को दूर करने के लिए बेलनाकार लेंस के जो बेलनाकार लेंस होता है के चश्मे दिए जाते हैं? तो आपको पता है कि जो एस्टिग्मेटिज्म होता है, ठीक है, जिसे बोलते हैं दृष्टिवैषम्य, ठीक है, इसमें जो है क्या है कि सिलेंड्रिकल लेंस का यूज किया जाता है, यानी बेलनाकार लेंस का जो है चश्मा जो है यूज किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कुंदकुलम जो न्यूक्लियर पावर रिएक्टर है ये किस राज्य में स्थापित है? तो आपका राइट आंसर क्या होगा, तमिलनाडु। लेजर जो है किसका संक्षिप्त जो संक्षिप्त रूप है? तो लेजर का फुल फॉर्म क्या हो जाएगा, light amplification by stimulated emission of radiation, right. Next question आपका कि अधिकांश ओजोन किस मंडल में संक्रेदित करता है? तो स्ट्रेटोस्फीयर में करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि टेस्ला किसका मात्रक है? तो फ्लक्स डेंसिटी का। ऑस्टियोपोरोसिस, ठीक है, ऑस्टियोपोरोसिस जो है बीमारी जो है किसे प्रभावित करती है? तो हड्डियों यानी बोन्स को प्रभावित करती है। कच्चे फलों को कृत्रिम रूप से पकाने में कौन सी गैस प्रयुक्त होती है? तो एथिलीन एवं एसिटिलीन। पौधों में शर्करा एवं पोषक तत्वों को के जो स्थानांतरण के लिए किस पोषक तत्व की उपस्थिति अनिवार्य होती है? तो पोटास का, इसका राइट आंसर हो जाएगा। लोहा पौधों में क्यों क्या भूमिका निभाता है? तो जो ऑक्सीजन का स्थानांतरण करते हैं एवं क्लोरोफिल तथा प्रोटीन का निर्माण में सहायक करता है, ठीक है, यानी जो अगर जो प्लांट है उसमें जो लोहा पाया जाता है उसका क्या रोल होता है, तो वो एक्चुअली वो ऑक्सीजन तत्व का जो है स्थानांतरण करता है, ठीक है, एवं क्लोरोफिल तथा प्रोटीन के निर्माण में सहायक करता है, ठीक है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है, तो वो इसका राइट आंसर होगा टायलिन। जिस स्थिति में रक्त का थक्का नहीं जमता उसे क्या कहते हैं, उसको बोलते हैं हेमोफीलिया, यानी इसमें आपको थक्का नहीं जमता, खून जो है बहते चला जाता है, ठीक है, तो ये होता है हेमोफीलिया के कंडीशन में। उसके बाद आ रहा है शरीर में, शरीर के किस भाग को स्ट्रेटम कार्नियम कहते हैं, तो सबसे बाहरी परत को। ऊपरी बाहु यानी फोरआर्म की, फोरआर्म की स्थिति किस नाम से जानी जाती है, तो वो हो गया ह्यूमरस। डीएनए का जो अनुवांशिक कोड किस वैज्ञानिक ने किस वर्ष ज्ञात किया, तो इसका आंसर होगा डॉक्टर हरगोविंद खुराना ने और 1965 ईस्वी में। चार डिग्री सेल्सियस पर पानी के लिए कौन सी जो है राशि अधिकतम होती है, तो यहाँ पे हो जाएगा घनत्व, density of water is maximum on four degree Celsius, right. चट्टानों की आयु ज्ञात करने के लिए रेडियम सक्रिय आयु अंकन में किस समस्थानिक का उपयोग होता है, तो यूरेनियम का यूज किया जाता है। किस कोशिकांक को आत्महत्या की थैली कहा जाता है, है ना, तो आपको कहा जाता है लाइसोसोम को कहा जाता है। उसके बाद है जे रॉबर्ट ओपेनहाइमर के नाम से के साथ जो है किसका आविष्कार जुड़ा है, तो परमाणु बम का। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, सिलिकोसिस की बीमारी कहाँ पर काम करने वाले लोगों को होने की संभावना ज़्यादा रहता है, ठीक है, तो आपको पता है सिलिकोसिस यानी सिलिका, तो सिलिका के अगर खदानों में कोई काम करने वाला अगर व्यक्ति है, कोई लेबर है, तो उसको जो है इस बीमारी से वो प्रभाव प्रभावित हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपको, एक हरी पत्ती अंधेरे कमरे में रखकर लाल प्रकाश से प्रकाशित अगर की जाती है तो पत्ती कैसा दिखाई देगा, तो ब्लैक यानी काला। जब जर्मेनियम क्रिस्टल में सूक्ष्म मात्रा में आर्सेनिक की अशुद्ध जो अशुद्धि मिला दी जाए तो क्या बनता है, ये एन टाइप सेमीकंडक्टर बनेगा। ट्रांसफार्मर का जो है क्रोड किस धातु का बना होता है, वो है नर्म लोहे यानी सॉफ्ट आयरन का बना होता है। रेडियो एक्टिविटी की खोज जो है किस वैज्ञानिक ने की थी, तो आपका आंसर होगा हेनरी बेक्वेरेल ने। यदि किसी कॉनकेव दर्पण का को अगर पानी में डुबाया जाए तो उसकी फोकस दूरी पर क्या प्रभाव होगा पड़ेगा, तो आपका आंसर क्या होगा, अपरिवर्तित, ठीक है, अपरिवर्तित रहेगा। पेसमेकर किस गति को सामान्य बनाने के लिए लगाया जाता है, तो आपका आंसर होगा हृदय, सॉरी आपका क्या आंसर हो जाएगा हृदय की गति को। हृदय संबंधी असामान्यताओं को का जो पता लगाता है उसका नाम है इलेक्ट्रियो इलेक्ट्री इलेक्ट्रिको कार्डियोग्राफ से, ठीक है ना, राइट। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेंडल के द्वारा प्रतिपादित सिद्धांत को क्या कहा जाता है, तो वो है अनुवांशिकता का सिद्धांत।